गेंद उपर से निकली रवेशिंदे की एक आहा निकली अमपायर के तरफ एक आशा की नजर से देखा लेकिन जैसे ही देखा कि गेंद ने बैट को छोड़ा है बिना किसी क्षटी के बिना किसी रन के स्कोर अभी भी नौरन तीन विकेट के नुकसान पर मिडल स्टंप से लेक्स्टंप के दरफ जाती भी गेंद विकेट के पीछे निकली बैटसमन को शायद लग रहा है कि शायद वाइड हो लेकिन अमपायर बिलकुल एकागर रूप से अपने निन्हें पर बने हुए अच्छा स्टोक लेकिन सीधे फील्डर के पास एक रन मिलेगा पीछे से आकर फील्ड करते एक रन उस एक रन से सीए शुबम पहुँचे दो पर टीम की रन संक्या पहुँची दस पर तीन विकेट के नुकसान पर जबकि तीसरा ओवर चल रहा है एक पीछे अटे अच्छा पूल कर दिया गया उनको शाटाम पूल जैसे कहते हैं लेकिन केबल एक मातर रन उस एक मातर रन से वसीम स्वेम पहुँचे चार पर और टीम की रन संक्या को पहुँचा दिया है उन्होंने 11 पर एक एक करके रेंड बन रहे हैं बहुत ही नियंत्रिद भरी गेंद वाजी और जैसी आवाज सुनी गेंड निकल रही है सीमा रिखा के तरफ चका कर निकली बाउंस के साथ चकाया फील्डर को जैसे ही देखा कि थोड़ी सी फूलर लेंड गेंड थी अपने पहुच का इस्तमाल किया और मिड़ान और मिडविकेट के उपर से गेंड को उठा दिया हलाकि एक बाउंड के साथ चौके के लिए फील्डर बिल्कुल पीछे आते है इसके पहले गेंड निकली सीमा रिखा के बाहर पहला चौका निकला बल्ले बाजी के रूप में उन्चार उनोसे स्कॉर पहुचा पंदरह पर पहला चौका सीये शुवम की अपनी बैट से और कि समापती भी तीसरे पैट्रियोट ने टॉल जी था पहले बल्ले बाजी को आमंत्रित किया चालेंजर्स को कितना चालेंज देते हैं उसको पहले भापना चाहा पैट्रियोट ने और बहापने की तयारी में पेट्रियोर्ट ने अपने निर्णाय को सही साबित करते वे तीन विकेट अभी तक चटकाए है एक के बाद एक विकेट उन्होंने खोये लेकिन बीच वसीम बेग तयार हो रहे हैं खेलने के लिए ने गैनवाज के रूप में कि सीए मयंक गैंद हवा में कैज के रूप में संभावना लेकिन गैन लुड की अलगी कैज बना लिया था लेकिन अंतिम चणों में गैंद ने महसूस नहीं किया अपने आपको सुरक्षीत सीए शिंदे के हाथों में फलसरूप एक जीवंदाद सोलह परतीन लगातार इस बार कैज तो चूटा ही चूटा लेकिन साथ में चार रन बना लिया था दोनों लगातार के इंदों पर कैज लगभग बन गए थे लेकिन अंतिम क्षणों में गैंद ने उनका साथ नहीं दिया अरफल सुरूप दो जीवंदान मिलने के साथ ही टीम की रणसं से बीस पर बैट्समन भाग के शाली रहे तोड़ीशी शॉटो प्लेंड ग्यांद लेक्स्टम के बाहर निकली हम पार का इशारा एक एक्स्टर्स के रूप में स्कॉर पहुंचा है कीस पर ट्वेंटीवन फॉर त्री हलके से मोड ना चाहां वहाँ कोई खिलाड़ी नहीं था स्कॉर लेका अमपार के ठीक सामने आकर फील्ड करते एक रण के साहरे बैट्समन ने टीम को पहुचा दिया है बाइस पर ट्वेंटीटीटू फॉर त्री बिल्कुल कार पेट के साहरे गेंदब पहुच रही है लॉंग आफ पर फील्ड की एस फिर से थोड़ा सा मिस फील्ड हुआ आज़ा दीजिए दो दोनो बैट्समन को दूसरे रन के लिए विंदो रनोस के साथ टीम की रनसंख्या 24 पर जा पहुच रही है साथ पर खेल रहे हैं वसीम बेक सामना कर रहे हुल्टास गयन लगबग हवा में उपर काफी देर तक और इस बार फिर से लगातार कैच छोड़ा थोड़ी सी रोशनी के कारणिया कुछ एकागरता को ढूंड नहीं पा रहे हैं एक बहुती आसान सा कैच छूटा और गयन चार रन के लिए बाहर निकले सीमारे खाके रही है मिड आन पर विलकुल सीमारे का पर खड़े हैं मिड विकेंट के रूप में रिपलेस की आगया महाँ पर स्कुएर लेक के पीछ अब दी बैकवर्ट स्कुएर लेक पर आ रहे हैं वे सारे पर फिर से लगातार कैच छोड़ा थे वे बारा क्रिकेट में यह होता है का चूड़ता है रोष्टी में जब हम खेलते हैं तो ऐसी बाते होती है उसको नजर अदाज करते हैं फिर से अपने आपको पर फिर से अपने आपको मेदान सब्सक्राइब फोडी presents दो इस वार गेन का फुल टist करूप मैं गेन सीदी सीमारेका के बाहर जारन्स के रूप मैं लाँ N educator को ये। 14 हट थार से लेखा की वार 28 नहीं गेन चाररन्स करें निकल रही हैं दिखें ही हैं सीमारेका के बाहर 28 एक बचार貝ार थोड इन दोनों ने थोड़ी सी स्तीरता प्रदान की हैं सी ए चैलिंजर्स को मैंक ने अपना ओहर की समापती की मैंका थोड़ा सा महेंगा ओहर था सत्रा रंद उन्होंने खर्च किये अपने इस ओहर में अच्छी गैन थोड़ी सी नीचे रही लेक्ष्टप के बाहर हलकी देख लिए और हम पास ने इशारे किया एक एक्स्ट्रस का खाता बढ़ रहा हैं 32 पर टीम किरन संक्या 33 पर गैन्द दोनों खिलाडियों के बीच में लुड़कती भी थोड़ी सी हवा में जरूर थी लेकिन किसी परकार की कैच के कोई संभावना नहीं स्कोर 34 पर पांचवा और चल रहा है पांचवे और की दूसरी गैन्द सीए वसीम पंदरा पर स्ट्राइक करते वे लेक्स्टम पर बाहर निश्चित रूप से वाइड का इशारा अमपार्ज का 35 चाउंतीस रन 35 रन हलकी तीन विकेट के नुकसान पर पांच और में बहुत उची गैन्द फील्डर उसके नीचे आते इस बार गैन्द को क्याच किया गया लगातार तीसरी बार उस प्रयास में वसीम बेगा लगी फैंस को क्लियर नहीं करवाएं और विकेट का पतन हुआ चौथे चौथे विकेट का पतन स्कोर है 35 वसीम बेग आउट होगर लगी फैंस में कैच जित क्याणी ने लिया पताए उसके नीच जिनों ने क्या चुलिया उनका नाम क्युपय बताए तरून ने क्या चुलिया और एक विकेट पेट्रियाट कप से इंतधार कर रही थी एक विकेट का पतन हुआ वसीम बेक के रूप में सीए शुबम खेल रहे हैं बारा पर बैटिंग के रूप में बल्ले बाज जमाना जा रहे हैं अपने कदम लेकिन पेट्रियोट के गेंद बाज उनके कदमों पर अंकुष लगाने में लगातार सफल होते हैं इस बार गेंद सीधे छेरन के लिए निकली सीमारिका के बाहर बहुत तेज तर्रार चक्का थोड़ी सी फुलर लेंड की गेंद बिलकुल आदर्श के रूप में उनकी गेंद बल्ले पर आई सीधी जैसे ही निकली सभी ने पाया था कि गेंद छेरनों के साथ सीमारिका के बाहर उस चक्के के साथ मुहमबद ने अपना खादा खोला पहली गेंद पर वेक तालीस पर फिर से उसी प्रकार का स्टोक केलने की उनकी कोशिश गेंद उनके शॉट अप लेंथ एरिया से बैट को छोड़ कर निकली विकेट कीपर के पास एक तालीस पर चार शी ए चेलेंजर्स बेटिंग करते भी मैंदान में गेंजमीन से रगड़ते भी जा रही है अब फिल्डर के पास एक रन मिडाउं से दोड़ कर आते फिल्ड करते एक रन से और की समापती होती भी पांच वे और के समापती पर कुल रन संक्या है 42 इस रन चार विकेट के नुकसान पर जबकि आप जानते हैं ये मैच सी ये चालेंजर्स और पेट्रियोट के बीच में चल रहा है ड्रिंक्स मेदान पर हैं दोनों बैट्समन ड्रिंक्स के साथ जो विफील्डर से अपने के इनबाजों पर काफी संतुष्ट है चार विकेट उन्होंने चटकाए हैं और टीम को एक अच्छ स्थिति में लाकर खड़ा कर दिया है बचेवे पांच और उसमें चलेंजर्स के सामने थोड़ा चलेंज जरूर है उनका अगर इसी अंदाज से वे अगर जाते रहेंगे तो 84 रन पर पहुंचेंगे जबकि अभी आठ रन प्रतिवर के अवसत से आठ दशमलो चार रन प्रतिवर के अवसत से वे रन बना रहे हैं C.A.P.L. 2030 का आगाजा सुबह बहुती शानदार डंग से हुआ है और उसके पश्चात जो मैचे से लगातार चल रहे हैं सुबह से हम शाम में साथ बज़ कर 26 मिनिट जब हो रहे हैं तो इस मैच के पहले इनिक के इंटर्वल में ड्रिंक्स चल रहे हैं तो 42 रन बना लिये हैं चार विकेट के नुकसान पर जबकि पांच ओहर पूर्ण हो चुके हैं कि मैंक ने इस ओहर के पहले का वर्फे का था वे अब फिर से मोर्च पर आते आगे इंद बाजी में परिवर्तन होता हैं देखते हैं जबकि ड्रिंक्स मैदान के बाहर जाते वे की किलाड़ी अपने स्तान पर पहुंच रहे हैं फील्ड का अगर हम मौइना करेंगे देख पांच-छे कदम के दूरी पर विकेट कीपर अब अमपायर से छोर पर ला गया है जबकि सामने वाले एंड से अब अगे इंद बाजी को मोर्चे पर लगया गया है सी एशू बाम खेल रहे हैं बारा पर दो चोको की मदद से और महम्मद हिला भी खेल रहे हैं साथ रनों पर तीन गेंदों पर वे रन बनाए एक चक्का लगी उन्होंने अपने इस बैटिंग के दर्मियान लगाया है बहुत ही फैलावा फील्ड है विकेट कीपर फील्ड को दुबारा रिवियू कर रहे हैं अपने साथी खिलाडियों के साथ में राइ्ट हेंड बैटस भपन लॉंग लेक के सायड में अगर देखेंगे अंसाइड में एक enforce तीन और चार खिलाडी मुझे दिखाई दे रहे हैं आउन साइड में जबकि आउफ साइड में आउफ साइड में भी चार खिलाडी आउन साइड में पांच खिलाडी के रूप में तोड़ा सा मिड विकेट को पीछे जाने के लिए कहा स्क्वेरिश किया तोड़ा सा ठीक स्क लिया दूसरा कि उन दो रोनों के सहारे रन संक्या पहुंच रही है चवालीज पर फॉर्टी फॉर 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 कि सी एरवे थोड़ा सा शॉटव प्लैन गैन निकली पीशे विट कीपर के गैंसी मारेका के तरफ अगरे सर लेकिन अच्छा फिल्ड करने के बाउजूद भी गैन उनके पैड में लुड़कती भी निकली सी मारेका के बाहर अच्छा प्रयास था लेकिन अकिर लकने उनका साथ नहीं दिया और गैन निकली पीशे सी मारेका के बाहर चार रनों के लिए, उन चार रन से स्कूर पहुंचार तालीज पर इस बार ठीका उफ साइड में गैंसी मारेखा के बाहर जाने की तयारी में चार रनों का इशारा, अंपायर द्वारा थोड़ी से आफ सम्के बाहर कवर और मिडाओफ के बीज में से गैन निकली चारणों के लिए चैलेंजर सब दीरे दीरे गेर अप करता वहां खास तोर से छटे और में बावन पर उन्होंने पहुचा दिया है आफ्स्टम के बाहर ठीक सामने बल्ले में लपेट नहीं पाए अपने ठीक डंग से फलसरूप गैन बाज के पास फील्ड होती भी गैन बहुती सुन्दर स्टोक आउन साइड में सीधे फील्डर के पास फील्ड किया जाता ठीक सी मारिखा पर मात्र एक रन उस एक रन से बारा पर खेल रहे हैं सीए शिबम मुहम्मद हिलावी खेल रहे हैं ट्रापर गैन सीधे फील्डर के पास पहले बाउंस के साथ लुड़कती गैन पीछे निकली चार रनों के रूप में पुर्वान उमान अंदाज गलत हुता हुआ फील्डर का फलसुरूप गैन उनके सर के उपर से पहले बाउंस के साथ निकली बाउंस ने चकाया फील्डर को उन्चार रनों से स्कोर चलांगे लगाता हुआ छटे ओर के समाप्ती पर 57 रन चार विकेट के नुकसान पर 57 फार फोर चैलेंजर बैटिंग फॉर्स आफ्टर लूजिंग दी टॉस मैच इस इन दे प्रोग्रेस बहुत हरा भरा मैदार इस मैदान का फूरा लुफ्ट दोनों टीम के खिलाड़ी उठाते वे हैं सामने वाले एंड से गेंदवाजी हो रही है मैंक लग रहा है गेंदवाजी के रूप में अच्छा फॉलाइट दिया था उन्होंने बैट्समन को मजबूर किया फ्रेंट फुट पर जाएं बैक फुट पर आफ साइड में गेंद निकली फील्ड किया बहुती सुन्दर डंग से किवल एक रन हिलाभी को वे पहुँचे वननीस पर और टीम पहुँची 69 पर सातवावर चल रहा है फ्लाइट गेंद बिल्कुल अपने पहुँच के इस्तमाल किया गेंद को स्वीप के मोड में खेल लिया सीमारेखा के बाहर चार रन के लिए बिल्कुल दोनों फील्डर के बीच में से गेंद निकली चार रनों के लिए कलात्मक स्ट्रोक सूजबूज और बुद्धिमानी बरा क्रिकेट खेल रहे हैं दोनों बल्ले बार इस बार गेंद हवा में लेकिन बहतर समझा के इनको फील्ड करना फील्डर ने गेंद को बाउंस के साथ अपने हाथों में आने दिया केबल एक रन के साहरे 63 पर 63 एन 63 रन चार विकेट के नुकसान पर गेंद बल्ले का बाहरी किनारा लेकर गेंद पहुंची गली के स्थान पर फील्ड करते मातर एक रन 64 पर दीरे दीरे अपने बैटिंग को मजबूती दे रहा है चैलेंजर्स पेट्रियोट को एक अच्छा चैलेंज देने के उनकी मनशा है लेक्सम के बाहर हलके से निकलती भी गेंद विकेट के पीछे निकली देखने एंपायर का इंसे की चारह का इंतजार वाइड के रूप में एक चौके का इशारा आता हुआ कुल पांच रूणों से स्कॉर उनहत्तर परजा पहुंचा है 69 पर 4 इस विकेट के साजीदारी में अच्छे रन बटोड रहे हैं दोनों बल्ले बाद स्कॉर है 79 रन चार विकेट के नुकसान पर 7 वे और की अंदीम गेनाने की तयारी में आफ्स्टम के बाहर इस बाहर अच्छी गेंद बिना किसी रन के और के समापती भी साथवे और के समापती पर कुल रन संक्या है 79 रन चार विकेट के नुकसान पर 69 पर 4 साथ और की समापती हो चुकी है जबकि पेट्रियोट आपस में मंतरना कर रहे हैं कि किसे गेंदवाजी का जिम्मा सोपा जा मायंक ने अपने तरफ से दो और की गेंदवाजी की 29 रन खर्च किया है और रवीश इंदे ने दो और में 21 रन खर्च किये अपने टीम के तरफ से गेंदवाजी करते वे जबकि C.S. चुम केल रहे हैं 21 पर मुहम्मद हिलावी केल रहे हैं 20 रनों पर दोनों के बीच में अच्छी साज़ेदारी निब रही हैं आठवे और की शुरुवाती क्षणों में गेंदवाजी के लिए आ रहे हैं और कमेंटरी के लिए आ रहे हैं शाम देश मूँ देश्वात सर और एक बड़िया शॉट यहां पर वाड़ी लंगों चेतर से गिंद सीमा रिखा को पार करते निकल के चार रन के लिए पेट्रोइट ने टॉस जीता और पहले गेंदवाजी करने का निर्णे लिया है और आमत रित की आया है यहां पर जेम जे चैलेंजर्स के लिए बड़िया साच चौका अभी अभी आया है इस बार ऑफस्टम के ऊपर से निकलती हुई यह गेंद गेंद के लाइन में नहीं आयते इस बार बहले पास थोड़ी सी बाहर की तरब निकलती हुई यह गेंद मौमद हिलाभी एक अच्छा शॉर्ट फिर एक बार लॉंग और शेतर में फिल्डर मौजूद है लेकिन जब तक के गेंद को फीड करके वाफस करते हैं दूसरा रन काफी तेजी से पूरा कर लिया है इन दोनों ही बल्ले बाज़ों ने और सियशुबं और मौमद हिलाभी अचांक्या चाहतर रन चार विकेट की नुक्सान पर पीछे आते हैं खेलने की कोशिश जो गेदा उप स्टम की ऊपर से निकलते लिए कोई रन नहीं को नुक्सान नहीं चाहतर रन चार विकेट की नुक्सान पर यह स्कोर पुल्टोज बनाते हैं खेला कवर्क शेतर के ऊपर से गेंस सीमा रेखा को पार करते हैं निकल गई चार रन और इस चौकी के साथ रन संक्या असी रनों के उपर पहुंच चुकी है 84 अच्चा शौर्ट फिल्डर है लंगों चेतर में बीच एक रन यहां पर मिलेगा इस एक रन के साथ रन संक्या आगे बढ़ रही है 81 रनों के उपर 81 फोर अफ्टर 8 ओवर्स आट ओर की समावती पर रन संक्या 81 रन चार विकेट के नुक्सान पर दो और अभी और आने हैं और देखना है बच्चवे दो और समें कितने रन बनाते हैं चैलेंजर्स और यहां पर चुके बलेबाज आफ स्टम कवर करते हैं खेलनी की कोशिश और गेंद विकेटों को खाड़ती भी निकल गेए यह पांच वा विकेट खोया है चैलेंजर्स ने बॉलर्स का नाम बताइए प्लीज बॉलर्स ने प्लीज अभी जीद पाटनी जी है गेंबाज और यह अच्छी गेंद यहां पर आफ स्टम कवर करते हैं खेलनी की कोशिश की मुमध हिला भी जी ने और चू के और क्लीन बोर्डों कर वापस लॉट रहें पैविलियन की तरह इस तरह से पांच वा विकेट यहां पर खोया है जी एम जे चैलेंजर्स एटीवन फॉफाइव नए बल्लेबाज पर थमेश शुबम खिल रहे हैं 21 बनाकर प्रतमेश अभी अभी आये हैं हिला भी क्या उट होने के बाद अब जी पाटनी जी गिनवाजी कर रहे हैं और रोशनी के बीच यह मैच यहां पर हो रहा है छे टावर्स अपने खूबसूरत सी रोशनी इस मैदान के उपर बिखर रहे हैं और डे नाइट के सवरूप में यह प्रतिवी गिता सीए पी यल सीजन चौदा अंदर की तरह पाते भी गेन को सुरक्षात्मक तरीके सही से खेला कोई रन ही को नुकसान नहीं कुल मिला करेगा अच्छी गेन यहां पर जरूर देखने को मिली अभी जी जी के तरफ से बढ़िया गेन बाजी एक टीवन फॉफाइब एक यहां पर चुरा लिया है तो इस एक रन के साथ रन संक्या आगे बढ़ रही है ब्यासी रनों के पर एक टीटू फॉफाइब यहाईब और आयादे बां बड़िया भी पर लियोफाइब कर दो यहाईब पर शेस एक टुराएब यहाईब यहाईब कि हवा में हैं गेंड ठीक से बल्ले पर नहीं ले पाए थे बल्ले बाज लेकिन कैज भी ह्यांपर नहीं कर पाएए विकेट कीपर इस बीच काफी तेजी से रन चुरा लिये हैं दोनों ही बल्ले बाजों ने तो रन संक्याब आगे बढ़ते भी 84 रन दो रन यहां पर आए हैं नवे और की गेन बाजी चल रही है तो जीतने के बाद पहले गेन बाजी करने का निरने लिया है तो कम से कम रनों के अंदर रोकने की कोशि यहां पर हो रही है जी एमजे चालेंजर्स के बल्ले बाजों के तरफ से 84 रन पांच विकेट के नुक्सान पर यह स्कोर कि माइटी कॉलेज का यह खूबसूरत सा मायदान हवा में है गेंद फिल्डर गेंद के नीचे आए लेकिन गेंद कैच करने में काम्याब नहीं है और इस तरह से दो रन चुरा लिये हैं अच्छा रनिंग बिट्विन दुकेट च्छासी रन पांच विकेट के नुक्सान पर कर दो कि यह शुबम और पत्रेश कि पच्चीस रन बनाकर बढ़ी हाँ बल्ले बाजी कर रहे है शुबम अब पाट्मी जी अब जीट पाट्मी की यह गेंद अब इसे फ्लाइट इसे खेला है फॉइन लेक्शातर से गेंद सीमा रेखा को पार करते हैं निकल के चार रन और अच्छी बल्ले बाजी आज यहां पर होती भी चालिंजर्स के तरफ से कोशिश यहां पर हो रही है कि ज्यादा से ज्यादा रन बनाते हैं अच्छा लक्ष यहां पर दिया जाए नबे रन पांच विकेट के नुक्सान पर नवा ओर समाफ तो चुका है और अन्ती मोर की गेंद बाजी शेश रही है अब देखना है कि इस ओर में कितने रन आता है चालिंजर्स के लिए और शुबम काफी बढ़िया बले बाजी कर दे अपने टीम के लिए 29 रन बनाए है 17 गिंदो का सामना करतव है पांच खुबसूरत से चौके लगाए है अच्छी गेंद अफस्टम के ओपर उची उठती भी गेंद बॉलर्स नेम प्लीज है कि दर कानड़े तक बार आगे निकलते वे शौड कहलने की कोशिश्ट हवा में हैं गेंद लेकिन गेंद तक नहीं पहुंच पाएते फिल्डर लंग उफ से आते गेंद को फीड करते इस बीच दो रनियां पर आये हैं कि नाइंटीटू फॉर फाइफ बैन वेरन पांच विकर के नुक्सान पर यह स्कोर कि अंतिम और की गेंद बाजी चड़ रही है हवा में है गेंद इसके लेक शेत्र से और यहां पर बार बार चूक रहे हैं फिल्डर अगेंद को फीड करने से और उसका पूरा फाइदा उटाते वए रन बना रहे हैं दोनों ही बहले बाज़ तो तीन रन निहां पर और जुड़ चुके हैं जेम जे चैलेंजर्स के खाते में पिच्चानवे रन पांच विकर की नुक्सान पर नाइंटी फाइफ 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 अंतिम और बाजी चड़ी हैं दो गेद्य भी और आनी है इस इनिंग की कि कि यह शुवम उन्तीस रन बनाकर प्रतमेश छे रन बनाकर बले बाजी कर रहे हैं कि अधर का नड़े अपना निजी दूसरा ओर लेकर एक विकेट उन्होंने हासिल किया है 15 रन देते वे कि यह गेंड हवा में हैं फिल्डर काफी फीचे हैं लॉंग उफ चेतर से आते हैं कि इनको फीड करते और काफी वक्त था यहां पर दूसरा रन लेने के लिए और दूसरा रन भी यहां पर आसानी के साथ पूरा कर लिया है तो सव रोनों के करीब पहुंशती वी जेम जे चॉल चालेंजर्स अंतिम गेंद और देखना है इस अंतिम गेंद के उपर कितने रन आते हैं कि दर का नड़े तैयार शुवम ने आज बढ़िया बल्ले बाजी की अपने टीम के लिए 31 रन जोड़े हैं अब स्टम कवर करतव है खेलने की कोशिश लेकिन गेंद को ठीक से बल्ले पर नहीं ले पाए और गेंद यहां पर डॉट उती हुए 97 रन पांच विकेट की नुकसान पर 10 ओर का खेल समापत हो चुका है 98 रनो का लक्ष यहां पर पैटरॉाइडस के लिए रखा है चैलेंजर्स ने और ये देखना काफी रोमान जिकारी होगा कि क्या पैटरॉइड़्स इस लक्ष को पूरा करतव इस मैच को जीती है या फिर चैलेंजर्स इस मैच को जीती हैं उन्हें 97 रुनों के अंदर रोप दबाए जैसे ही पैटरोइट्स के बलेबास मैदान में आएंगे मैं अडुकेट शाम देशमुक मेरे साथ है धनन जे कुलकरनी सर आपके साथ फिर एक बार हम जुड़ेंगे तब तक के लिए आपको वापस लिए चलते हैं हमारे स्टूडियो धन्यवाद भॉष्य। कर दो कि इसके बाद का जो मैच होना है सी ए कैपिटल्स और सी ए स्कॉर्पियांस दोनही टीम के कपतान अगर है तो टॉस के लिए आए कामेट बॉक्स के पास सी ए कैपिटल्स और सी ए स्कॉर्पियंस स्कॉर्पियांस झाल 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 बैट्समान नेम प्लीस झाल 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 प्राण्भी बलेबाज आयवे हैं अठान्वे रनों का लक्ष यहां पर है प्राण्वारी की शुरुवात करने के लिए और गेन बाजी करने के लिए आये हैं अधित्यों अधित्यों प्राण्वारी के लिए अधित्यों यहां पर लेकिन फिल्टर मौजूद हैं बिल्कुल इस अधित्यों के लिए और बीच आप इस आप कि अधित्यों इसके कि आप आप अधित्यों कि अधित्यों के साथ अपना खाता यहां पर खोला है अच्छा शॉर्टिज बार बिल्कुल सीधा खेला हुआ मिड़ॉप शेत्र में फिल्डर मौझूद है और काफी तेजी से इस रन को चुरा लिया है दोनों ही बार्ले बाजों ने तो काफी अच्छी टीमें हैं दोनों ही टीमें और एक अच्छा मैच यहां पर होने की संभावना अधित्य की यह गेंज सुरक्षा अत्मक तरीके से इसे खेला बढ़िया गेंबाज बिल्कुल सही लाइन लेंड के साथ गेंबाज यहां पर होती हुए अधित्य की अगली गेंद इस बार थोड़ी सी फ्लाइट लेकिन ठीक से गेंद बल्ले पर नहीं आए फिल्डर काफी तीजी से गेंद के उपर आज़ें को फीड करके वापस करते हैं रन यहां पर चुरा लिया है दोनों ही बल्ले बाज़ों ले इस रन के साथ रन संक्या तीन के उपर पहुंच चुकी है पहले और की समाप्ति पर रन संक्या है तीन चंकित एक रन बनाकर मयंक दो रन बनाकर बल्ले बाज़ी कर रहे हैं बढ़िया गेंबाजी आज इस और के अंदर की है अदित्यसाबुझी ने केवल तीन रन आए हैं इस और के अंदर तो अच्छी गेंबाजी यहां पर कहने वोगी काफी एकोनोमी गेन बजी उन्होंने इस और के अंदर की है छे टावर्स अपनी रोशनी भी खर रहा है इस मैदान के उपर और रोशनी के बीचे मैच यहां पर हो रहा है C.A.P.L. सीजन चौदा इस साल डे नाइट के सोरूप में यह प्रतिगीता यहां पर हो रही है कुल 9 मैचेस प्रतिदी निखेले जाएंगे और 19 तारीक को होना है इस प्रतिगीता का ग्रैंड फिनाले तीन दन बिना किसी नुकसान के पहले और की समाप्ति हो चुकी है और दूसरा और लेकर आए है आनंद नावंदर पांच खिलाडी है और चार खिलाडी है और उसाइड शेतर में एक शॉट लेक एक डीफ स्क्वेर लेक एक मिडवी केट और एक मिड़ाउन शॉट खेलने की कोशिश में चुक के इस बार बल्ले बाज गेंद की लंबाई को नहीं समझ पायते और बल्ला जरूर घुमाया लेकिन गेंद और बल्ले की पिछ कोई मुलाकात नहीं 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 लिया वरना विकेट कीफर काफी चौकनने है विक्टो के पीछे बिल्कुल तयार रहते हैं कैच करने के लिए इस बीचे एंडी इस बार आगे निकलते हुए खेला हुआ यह शौट गेंद कुछ देर के लिए हवा में लेकिन फिल्डर काफी फीचे बिल्कुल सीमा रेका के उपर ते डीप एक्स्ट्रा कवर के तरह में और जब तक कि गेंद को फीड करके वापस करते एक रन यहां पर पूरा कर दिया ह अब आगे बढ़ते हुए चार रनों के उपार हुआ है पूर फॉर फॉर नर्ड यह गेंद ऑफस्टम के उपर से अंदर की तरह पाती भी गेंद ठीक से बल्ले पर नहीं आए इस बिच एक रन यहां पर आता हुआ चौट स्क्वेर लेक्षे तरह से गेंद को फीड किया एक रन के साथ रन संक्या पांच के उपर पहुँच चुकी है पाइप अनन अच्छा शौट इस बार नो मैंस लैंड गेंद सीमा रेखा को पार करते में निकल गई चार रन बड़ी अशौट बिल्कुल सीधा खेला हुआ लंगांग चेत्र से मिडांग चेत्र में थोड़ी से वाइड खड़े थे फिल्डर और गेंद पिर एक बार उसी दिशा में इस बार मिडांग और मिडविकेट के बीच में से खेला हुआ चार रन लगातार दो गेंदों के उपर दो चोक्या है मयंक काफी अनुभवी खिलाडी है काफी अच्छे शौट्स इनके पास है दो चोक्या के साथ ग्यारा रोनों के उपर पहुंचते वे अनन्द की ये गेंद इस बार हवा में है और देखना है फिल्डर गेंद के नीचे लेकिन कैच नहीं कर पाया और एक जीवंदान यहां पर अगर मिलता है मयंग को तो इसका खामियाज जरूर भुकतना पड़ेगा तो ये गेंद काफी देर तक हावा में थी और ये कैच हो सकता था लेकिन कैच नहीं हुआ है तो एक जीवंदान यहां पर मिलता हुआ मयंग के लिए और मयंग जैसे खिलाडी को अगर जीवंदान मिलता है तो ये और के अंदर तीन रन बने थे और इस और के अंदर बारा रन आए हैं तो रनों की रफ्तार को काफी तेज कर लिया है इन दोनों ही बल्ले बाजों ने खास्तोर पर मयंग ने दो चौके लगाते हैं तो फिफ्टीन पॉन हन अफ्टर टू ओवर्स आगे निकल कर खेला हुआ ये शोर्ट एक रन इहां पर मिलेगा अधित्य साबू अपना नीजी दूसरा ओर लेकर खुल मिला कर ये तीसरा ओर है अरण संक्या सोला रन अधित्य साबू की ये गें दिजबा लॉंग आफ के ऊपर से खेला हुआ शोर्ट और ये च्छे रन और जिस तरह से जीवनदान यहां पर मिला था मयंग को तो हम कह रहे थे कि मयंग काफी अच्छे खिला रही है और काफी बढ़िया बल्ले बाजी है उनके पास और अगर इस तरह से अगर उन्हें जीवनदान मिलता है तो उसका खामियाजा बुगतना पड़ेगा और बिलक 22 for none 19 रणों के पर पहुँच चुके है मयंग और इसी फ्लाइट यह गेंद फिल्डर है तो कोई रण यहां पर नहीं मिलेगा तीसरे और की गेंद बजी चल रही है 22 रण दो विकेट के नुक्सान पर यह है स्कोर पेटरोइट पीछा कर रहे हैं और अभी जो टॉस यहां पर किया गया इसके बाद का जो मैच होना है उसके अंदर स्कॉर्पियन ने टॉस जीता है और गेंबाजी करने का निर ने लिया है तेवीस रण इसे कट किया है गलिक शेत्र में फिल्डर है वहां पर एक रण यहां पर और मिलेगा और इस एक रण के साथ रण संक्या आगे बढ़ते वी 24 रणों के पाल 24 पर नन अच्छी शुरुवात मजबूत शुरुवात यहां पर हुई है अधित्य साबू फिल्डर है एक्स्ट्रा कवर्क शेत्र में और काफी तेजी से इस रण को चुरा लिया है तो यह ओवर जब समाप्त हो चुका है अधित्य साबू जी का कुल मिलकर दो और की गिन बज़ की है अधित्य जी ने और 13 रन दिये हैं कोई विकेट उने नहीं मिला है इसलिए और में एंडी के 12 रन आये थे तो जब तीन और का खेल समाप्त हो चुका है तो रन संक्या है 25 रन बिना किसी नुक्सान के और मयंग खेल रहे हैं 21 रन बना क कर चंकीत खेल रहे हैं चार रन मना कर अधित्य नुक्सान के अधित्य नुक्सान के अधित्य नुक्सान हो चुके हैं 72 रन भी और बनाने हैं गेंदे बचिवी हैं 42 और मयंक और चंकीत ये दोनों ही बल्लेबाज बिल्कुल जम चुके हैं मैदान में वसीमबेग कप्तान और एक अच्छी गेंद वसीमबेग के तरफ से और स्टम के ऊपर से निकलती हुई ये गेंद फुली सी बाहर की तरफ निकलती हुई ये गेंद C.A.P.L. सीजन 14 MIT पॉलेज के इस खुब ज़र से मैदान के ऊपर ये प्रतियोगीता चल रही हैं सभी C.A.s और जो स्टूडन्ट होते हैं C.A. करने वाले उनके लिए इस प्रतियोगीता का आयोजन पिछले लगातार 14 सालों से इस प्रतियोगीता का आयोजन किया जाता है औरंगबाद शहर में महाराश्टर का ये अईतिहासिक नगरी औरंगबाद शहर जहां पर इस प्रतियोगीता का आयोजन और हम MIT कॉलेज की इस खुब सुरुद से मैदान से आपको इस मैच का आखो देकाल सुना रहे हैं इस बीच हलके से टैप किया है मिडाउन चेतर में कौन से फिल्डर आये कि इनको फीड करते एक रण और जोड लिया है अपने खाते में पेट्रोइट्स ने कि अगे बढ़ते भी अट्थाइस रण है 28 फॉनन वह सिंबएक की अगली गेन है चंकीत के लिए इस बार खेला हैं लॉंग आफ शेत्र में पिल्डर मौजूद केवल एक रण यहां पर मिलेगा और कोई जोखिम यहां पर नहीं लेना चाहते हैं बर्लेबाज मयंक जानते हैं कि जोड़ी गर मैदान में जम चुकी है तो जोखिम लेनी की ज़रुवत नहीं है रणों की रफ्तार भी अच्छी चल रही है और इसी के कारण केवल एक रण के उपर संतुष्ट होता लगा कि यह गेंद फिर एक बार लॉंग ओफ चेत्र में इस बार सीधा खेलावाई यह शोट और एक रण यहां पर और कि है अच्छी नोग एक यहने के करीब करीब आठ रण प्रती और के उसर से रण आ रहे हैं प्रेट रॉट के लिए और करीब कि रफ्तार को नहीं समझ पाएं थे बल्लेबाद और गेंद को बल्ले पर भी नहीं ले पाएं और इस तरह से गेंद मातर यहां पर डौट होता हुआ वसींबेक का तो जब चार और का केल समाप्त हो चुका है रंसंग क्या है तीसरन कोई विकेट अब तक नहीं खुआया है बैटरोइट्स ने और एक मजबूत शुरुवात यहां पर की है बैटरोइट्स ने अब धीरे दीरे अपने लक्ष की तरफ आगे बढ़ रहे हैं यह दोनों ही बल्लेबाद अनन्द नावंदर फिर एक बार वर थोड़ा सा महेंगा था अनन्द का दो चोके आये थे उसके अंदर मयंक ने दो चोके लगाये थे और फिर एक बार आनन्द को लाया गया है गेंबाजी करने के लिए कफी अच्छे खिलाड़ी है आनन्द और देखना इस और में किस तरसे गेंबाजी होती है इस बार पॉइंट शेतर से गेंद सीमा रेखा को पार करती हुई चारण पहले ही गेंद के उपर एक खूब सुरा सा चोका यहां पर आया था थोड़ा थोड़ी सी शौर्ड गेंद थी और बिल्कुल गेंद को बल्ले के बीचो बिचले और एक बहत्रीन सा शौर्ड खेला था चारण के लिए पेटरोइट्स के लिए रंसंके अब 34 के उपर पहुँच चुकी है तल किसी हवाय चड़ रही है मैदान में बिल्कुल थंडी हवा की लहरे चड़ रही है खूब ज़रत सा यह वातावरन और यहां पर बल्ले का बाहरी किनारा लिया क्याइच करनी की कोशिश विकेट कीपर के तरफ से लेकिन काम्यामी हुए चौंतीस रुन बिना किसी नुपसान के और इस बार स्टम्स के पीछे बहत्रीन सा कैच शौट खेलनी की कोशिश में चूखे गेज ने बल्ले का बाहरी किनारा लिया और विकेट कीपर काफी चौकन ने थे विक्टो के पीछे नुमान है विकेट कीपर की भूमिका में जिन्होंने बढ़िया सा कैच किया और इस तरह से जोड़ी जम चुकी थी मैदान में मयंक और चंकीत की मयंक बढ़िया वल्ले बाजी करे थे अपने टीम के लिए अखिरकार उनका विकेट लेने में कामिया भी मिली है और इस तरह से 34 रन एक विकेट की नुक्सान पर यह स्कोर त्रेसर ट्रन अभी और बनाने इस मैंच को जीतने के लिए गेंदे बची हुई है 33 मयंक ने 29 रनों का योगदान दिया अपने टीम के लिए तरुन पगादिया ने बलेबाज मयंक के आउट होने के बाद बलेबाजी करने के लिए बाएहाथ के ये बलेबाज 33 रन बनाने हैं 33 गिंदों में एक रोमांच कारी मुकाबला होने की संबावना अच्छी गेंद, क्लीन बोल्ट और हम कह रहे थे कि कापी अच्छी गेंद बाजी करते हैं अनन नावंदर और यहां पर एक अच्छी गेंद उन्होंने की समय नहीं पाये थे बलेबाज और लेक्स्टम उखार थी भी निकल गई ये गेंद और इस तरह से लगातार दो गेंदों के उपर दो विकेट यहां पर लिये है एंडी ने है ट्रिक का मौका है यहां पर देखना है कि क्या आनन्द इस प्रतिगीता की अपनी है ट्रिक लेने वाले पहले खिलाड़ी कहलाएंगे बैट्समर नेम प्लीज अभी जीत आये हैं बहले बाजी करने के लिए अभी जीत पाटमी नए बहले बाज है एल्ट्रिक चांस है एंडी के लिए आनन्द नावंदर जिनका निकनेम है एंडी वैसे कहीं नाम हमारे इस प्रतिगीता में प्रचलीत है उस तरह से आनन्द नावंदर को एंडी कहते हैं एक अच्छी गेंद यहां पर सुरक्षात्म का तरीके से खेला है लेकिन अच्छी गेंद बाजी इस ओर के अंदर आनन्द के तरफ से जो पिछला ओर थोड़ा सा महेंगा रहा था उनका कुल 12 रन आये थे इस ओर के अंदर केवल चार रन आये हैं और दो विकेट इस ओर में लिये है उन्होंने तो बढ़िया गेंद बाजी इस ओर के अंदर अच्छी वापसी की है एंडी ने तो इस तरह से जब 5 ओर का खेल समाप्त हो चुका है रन संक्या है 34 रन दो विकेट के नुकसान पर और आनन्द नावंदर ने दो ओर की गेंद बाजी की कोई मेंडन नहीं 16 रन दिये हैं दो विकेट लिये है आने वाले 30 गिंदो में 36 रन चाहिए इस मैच को जीतने के पेटरोइट्स की टीम अपने लक्ष तक पहुचते वे इस मैच को जीतेगी या चैलेंजर जिस तरह से गेंबाजी करते वे वापस आई हैं इस मैच की अंदर इन्हें लक्ष तक पहुचने से रोकते वे इस मैच को जीतेगी इस रोमान चकारी मैच का आगे का आपद एका सुनाने के लिए आपके साथ जुड़ रहे हैं मैरे साथी कॉमेंटर धनन जे कुल करनी जी दन्यवाद शाम सर्फ जबकि 34 रन बन चुके हैं दो विकेट खोये हैं और रणों का लक्ष का पीछा करते वे अभी भी तीज गेंदों में 63 रनों की जरूरत है अभी जीत पाटनी को भी अपना खाता खुलना है दो गेंदे वे खेल चुके हैं ड्रिंक्स मैदान में लगवाद खत्म होनी की तैयारी में दोनों बैट्सवन फिर से तैयार हो रहे हैं अमपायर गिल्लियो की हवा चल रही है और इस शांदार क्रिकेट गाउंड पर किसी एज और उनके स्टूडंट्स अपने अपनी टीम बनाकर मैचेस खेल रहे हैं चंकीत खेल रहे हैं पांच रन बनाकर चेगेंदों में सीए आनन नावंदर दो विकेट उन्होंने पाए हैं पिछले और में द दो और किया सोला रन दिए दो विकेट लिए और सीए वसीम बेग ने एक और किया पांच रन दिए और जब की गयन को आप ड्राइव किया सीधे कवर्स पर फील्ड किया एक रन के सहारे उसे एक रन के सहारे रन संका पहुंची 35 पर अविजीद पाटनी गाड ले रहा है फ्रेश गाड ले रहा है अपना गयन बाजी के रूप में वसीम बेग अपना दूसरा टीम के लिए चटाओं पहली गयन ओस्तम के बाहर कट किया सीधे पॉइंट पर आकर फील्ड करते एक रन तेजी से रोड लिया दोनों के बीच में बहुत अच्छी रनिंग बिट्वीन दे विकेट स्कोर चटीस पर चटीस दावा दोन गड़ी बार वसीम बेग यंसा पूर्चा चेंडू जुआता जा मारा उस्तम चा बाहर या वेलेला मात्रे चेंडू तेंचा एस्ट्यान वर्ण जातो तो एस्टी रक्षका कड़े धाव नाई है चांगला चेंडू चंकीत ला तो खेडाईचा होता ओन साइड ला पंड चेंडू के तैंचे बैट में आला नाई पर याईनी धाव नाई है पूर्चा चेंडू हलके पावलाचा स्टार्ट है हां मत्रे कवर ड्रेव करने ताला है चेंडू दातो एतो शेत रक्षका कड़े तैंचेंडू अडवला दर्मेंड के वल एक दाव लॉंग आफ लखेडू भेट तेंचेंडू अडवता है एक दाव मिलते दाव संके पहुचिलेती सदती सावव शटक सुरुए जिंकने साथी सत्यान धाव कराई चेंडू उज्वाहताचा मारा अफ्तम चा बाहर चेंडू यावलेला मेत्र चेंडू अश्टान वर जाउन अदलनार आणी अशारितीना फलंदाज बाद तीसरा फलंदाज बाद होतो है तो पैट्रियोट्स सुरुवधिला चलेंजर्स नी आतीशेपले गडी का माउले होते पन त्यान अंतर तन्नी चांगला धावा के लिया अणि शहान्न धावा के लिया अंतर सत्यान धावा जिंकनेला कराई चेंडू उज्वाहताचा होत्य मैं दना वाचे इंडवाती शे व्यवस्तित दिस्तोय जी कई प्रकाश योजना है ती प्रकाश योजना मैं दना ला साजी सी आपन फेजे कई समालो चना है यह चेजे सामने है तपला घरी बसुन ही आपन बगता हाथ आणि यह सी यह दोन हजार थे विश्चा सवदाव्या स आपन आनंद या क्रिकेट चा माध्यमाद उन घेता हाथ दर्मेंचा वसिम्बेग्यांचा एक गड़ी बात केला नंतरचा पुडचा चेंडू हा मत्र उज्वयास्टी चा बाहर चेंडू चेंडू तटवाय सेता समोर त्याडूने आती शे सांगलक्षे त्रक्षन केल आ केरी धावा ची आशिष खेलता है शुन्य धावान वर ती एक चंडू तेनी खेलला चंकित खेलता है साथ दावान वर नुचा जंडू तेनी खेललले ले आणि संगला अजून 60 दावां ची मजल गाड़ाई ची ये ती 24 चंडू अजून शिललक है जाला पन रिक्वाईट करन्ट रेट मंतो ये तो 15 धावां चाए सद्या करन्ट रेट चलो ये तो सहा धावा 6.17 आसा त्यांचा करन्ट रेट है जरापन बगितला तर गोलंदाजी अतीशे नियंत्रित पद्धतीची होते काटे को और गोलंदाजी कीली जाते क्षेत्रक्षन चांगला होते दोनी खेयाडू संगातले खेयाडू ये मातब्बर खेयाडू ये या वेलेला मात्रबा चांगला चेंडू अतीशे चांगला चेंडू धावा काटनाचा दबावस पष्ट होता चंकीत यांचा वरते तनी नव चेंडू खेयाडू साथ धावान मार खेयाडू चंकीत धाणू का ये अतीशे नावाद लेले खेयाडू पन तेंचा वर तोड़ासा ये वलेल दबावाला एक जोरकस फटका माराचे तनीशा प्र कित बाद हुन परतता है मैदानाचा बाहर सदोतीश दावा जाल्याद चार गड़ी बाद सात्व शटक सुरू है जेकी राहूल पावार तकता है पहले आचा चेंडू वरती जनी गड़ी बाद केला राहूल पावार यान्नी नविन पलंदाज मैदाना मधे एता है नए बैटस्वन के रूप में हलके से खोल दिया मूँ खोला अंतिम वक्त पर बैट का मूँ दिखा कर एक रन से स्कोर आगे बढ़ता हुआ अड़तीज पर नए बैटस्वन के रूप में नाउंस्टाइकर एंड पर कौन खड़े है करपे नाम बताएं बाहिती खड़े हैं नाउंस्टाइकर एंड पर इस बार गेंड को केलना चाहते थे आउंस्टाइड में गई डीप एट बैकवर्ट स्क्वेर लेक पर फील्ड किया जाता ठीक अपने दाइने तरफ लॉंग लेक किस्तान पर आकर एक रन से स्कोर आगे बढ़ता हुआ अड़ तीस पर हलाकि उन्होंने रन बना लिया था इसलिए नाउंस्टाइकर एंड पर कहना पड़ा और अगली के एंड उन्तालीस पर एकों चलीस धावा चाड़ गड़ी बाद पेट्रियोट बगायचा यानि हां कौटन बोल्ट चा एक चांगला सुन्दर असा तन्चा असंधी होती त्याणना पर या विड़ेला काई जेल जाला नहीं पर याइनी धावात करनेचे तनी प्रहतने केला तो ही असफल दाला अणि आशार इतिना गड़ी काई बाद जालेल नहीं है दाव संक्याजो नहीं एकों चलीस धावा है एकों चलीस धावा चार गड़ी बाद सत्व शटक सुरू है सी एपील चा आज चाह सात्वा समना सुरू है उज्वे हाताजा देंजा ओर दिविकेट मारा यावलेला आउन ड्राइव कर देजिजा चेंडू क्षेत्रक्षण कर निफ तो क्षेत्रक्षण के लएते ठीक सी मेरे शेवरों योण अंजर में एक धाव फलंदा दला मिलती है या एक धावी सह आशिष बाहेती खेलता है दोन धावान वर्ती एक धावान वर्सी का इशारा करता थरे हां मात्र शटकार है अनि या शटकारा संध पपहला शटकार या संगा चा संगाची धाव संख्याची ती खेलता है 2 धावान वर्ती एक धावा लिफिए 16-Purza चेंडू अरे मं डे कोना संगा कि शेहेचाडीज वर शेहेचाडीज दावा शार गडिपाद शाटक संपली केवल तीन शाटक यान अंतर गोलंदा जीवाईची है अठरा चेंडू अनी कवन दावा कराईचा जिंकने साथी पेट्रियोट ला तोड़ोसा अववान मोठा है जोरदार फटके बाजी करावी लागेल सीया आशिश आनी सीया आशिश बाहिती हिकाय करता ते बगाईच से अब पहला शटकार गोलंदा जीवाईचा रूपा मधे आठवे शटक घ्यून कोने ते बगाईच से हलके सटवलग चेंडू गली कड़े केला एक दहा मत्र मेलती है एक दहवेनी दहा संक्या सत्ते चाड़ी स्वर के लिए सवरब गोलंदा जी सटी तायार है उजवाहता चात्यां जमारा आउन साइडला जार मी बगीतला तर चात छेत रक्षक मला दिस्तायत आणि पाच छेत रक्षक आयते आउफ साइडला स्क्वेर लेक पंच स्क्वेर लेक चा बाजोने उजवाहता चेंडू मीडल आनी लेक स्टम कोड़े दानारा हाचा उकार मिलनार यात कई शंका नहीं है थोड़ासा शॉट प्लेक प्रद्धिचा चेंडू लेक स्टम पोरचा चेंडू आणि ताला तनी फटका उल स्वरवल बैकवर्ट स्क्वेर लेगला अशा रितिन यहां चार धावा यहां चार धावा इनी संगाची पन्नाशी गाठले लिये 51 धावा दाले आज अठोशटक शुरू है स्क्वेर लेक चा बाज़ने कॉमेंट्री आएक कता हाद अणि तातून हेजे एक अगल वेगल सीए पी यल्चा आयो जन है हे ताला अध्विती असटर रहुत है पुर्चा चेंडू 88 कातला ताकने सटी गोलंदास्ता यार है सवरभ शेत्रक्षणा मदे बदल करता है एक स्क्वेर लेक पंतां चा समोरे खेयडू शॉट मिडविकेट ला उभा करने ताला है लॉंग ओन अनी लॉंग ओफला सजो भागे तो एकदम मेरी कामा है हामातर चेंडू गेला कवर्स कड़े खेयडू जीते है दूसरा दाविसाटी दावता है चेंडू ची पेगेते धावबाद होतों की बगाईचे पंतसकाई गड़त नहीं दर्मेंट दोन दावा अतिशे सांगल्या पततीने धावन काड़ले दोनी सीये नी सीये आशिशे दो गई आणि दाव संक्या पोहचिले थी त्रेपंड नवार त्रेपंड आवा चारगड़ी बाद पुडचा चेंडू हा मात्र सुंदर फटका चावकार की शटकार पंचंचा इशारा सहा धावांचा लेक्स्टाम पर शाटो प्लेन पत्दतीचा चेंडू पुल करने दालाए सरल शटकारा साथी आणि दाव संक्या पोहचिले थी एकों साथ धावान वर चारगड़ी बाद चावदा चेंडू बाद 38 धावा काड़ा चारगड़ी बाद थोड़ीशी जोरकस दाव संक्या दिलेती या संगाला आणि परियां तो तेरा धावादी उन जाले ताव दों चेंडू बाकियेत सावरब पुड़ साचेंडू या विलेला परत्याप्त पतितीचा आणि नक्की शटकार है उन्च आनि सुन्दर असा शटकार या विलेला दोन पावलो पुड़येत धाफवाली वर घ्योन चेंडू सरल तो फटकावला शटकारा साथी मैदानाचा बाहिर अशरीतिन ये कोणी जावा या शटकार मदे खर्च करने ताला आजूने चेंडू बाकिये पासस्ट दावा जालेत संगाचा पेट्रियाट चाशा पल्लवीत होता है या शटका मदे अतिशे जोरकस फलंदाजी सीए अशिश्यांची साथ चेंडू मदे पंचवीच दावा सीए अशिश्यांचा तीन शटकार एक जावकार तीन से सत्तावन चा स्ट्राइक रेट यांचा सलू है शेवडचा चेंडू वर कसो खेलाईच या बदल दोगाण मदे कदाचीत मंत्र ना बगाईच यादा काहे करतात्ते एक धावकाडाईची सावकार काडाईचा कै शटकार रहनाईचा हा मात्र त्याननी उन्चा वरून जेल या विलेला मात्र अतिशाय महम्मदिलाईन चांगला जेल गेतला उन्चा वूर एनारा चेंडू आपले डोले चेंडू अर्टी ठेवर्ट हाथ चेंडूचा खाले आनद जेल गेतला आणे आशा रितीन एक चांगली धड़ा के बाद फलंदाजी करितस्ता नासी है आशिश साथ चेंडू मदे 25 जावा काड़ूद मैदानाचा बाहर संखला मातर जानी सांगले स्थीता नुन ठेवली ले बाराच इंडू बाकिये 32 धावा काड़ाई चाए अशक्य मातर नाई है नवीन फलंदाज मैदाना मदे एतायत सीए अशिश बाहेती अनना साथ देना साथी नवीन बैट्समन आता नान साइकरेंड बर है आशिश बात जाले अननतर आता बगाई से तैनना नवीन जे फलंदा जायत ते कशी अपली भूमी का निभावताद सवरब यानना एक सफलता मिलाली चेंडू तेंचा बैट्सा कडेला लागत गेला है तो ओन साइडला यस्टी रक्षक स्वता धावताले तेननी चेंडू शॉट फाइन लेगला अडवला दर्मैन एक धाव मिलाली शटक आठ्वा संपलेला है नवव शटक सुरू धालेला है साइसस्ट दावा धाला है पासगडी बाद है पूर्चा चेंडू मौम्मध हिला भी यान्चा यावलेला लेक्ष्टम चा बाहर चेंडू हा मत्र वाइड है या वाइड सा दाव संक्या पोस्ते साहसस्ट वरून 6745 इन दी ओर नंबर 9 अकरा चेंडू तीज दावा यावलेला मत्र कुप उंच त्यास पद्धती सा जेल गेनाचा प्रेत्न आणि हा मत्र चेंडू खाली पडला एक दाव मिलाले दूसरी दाव मिलते तीसरे दावे साथी दावनेची तेंची कई शक्यता नाही दाव संक् 6745 इन दावा खुप उंच आवरो नियनारा चेंडू शेवर्ट्चा चेंडू तेंचा हताला लागला जमिनी वर पडला दोन दावा एकुन सत्तर दावान वर की संग पार यावले दावा तहा चेंडू बाके 28 दावा काडाईचा है शेत्रक्षकाना मदे बदल लांगा न आमात्र चेंडू फंबी आणि आता पूर्चा चेंडू खेलना साटी सज्जे होता केदार कानडे आमात्र चांगला चेंडू थोड़ासा कोन बन वत दूर जात त्यांचा पट्टा चेंडू यह उनै आणि चांगला चेंडू धाव रोक्नेचा अनिमित्याने जरापन बगीतला ता चांगला चेंडू मुहम्मध हिला भी आन्चा दाव संक्याजोनी 71 दाहा चेंडू मुदे 28 धावा काड़ाई चा अधा चेंडू लागला आणि सरण गेला तो एश्टी रक्षका कड़े एश्टी रक्षका नी आतीशे च्छान कामगिरी के लिली है एश्टी रक्षक नुमान है त्यानी आतीशे च्छान जहेल पकड़ दोन जहेल तर मला अठा होता ते हाँ दूसरा जहेल देनी चांगला पकड़ला एक चंकी धनुका यंत जहेल तेनी पकड़ला होता अणि आशारीती ने सहुआ गड़ी बाद जला एकुन सत्तर दावा जल्याद आट चेंडू बाकी एथ 28 धावा कराई चायद दोन तीन अधिकार जर बसले तर मात्र एक लक्षे दे आवा क्या दिव शक्त पन चलेंजर चा मधे अतिशे तड़ा परियंत फलंदाज आहेद नविन बैट्समान मैदाना मधे अलेले आहेद यावले मत्र चेंडू चेंडू चा पैड़ बर लगला है एक दाव गैजी है परन्तु अतिशे चांगलक्षे तरक्षान शोर्ट थर्ड मैंडला दाव का एग्यू देत नहीं है अणि आशारी तिन चेंडू परत जातो है तो हिला भी आंचा कड़े जागे वर चेंडू तटाव लाएक चेंडू जमीनला रगड़त गेला है तो शेत्रक्षा का कड़े के वड़े एक दाव मिलना रहे था ठीका नी डिप मेडवी केटला ते उभेत एक दावे नी धाव संक्या ही पहुची लेली है ती नव शटका चा समापती नंतर सत्तर दावा सहागडी बाद धालेले एक शटक याईचे 27 दावा जिंकने सटी अजू नहीं कराई चैत मुझे चा उकार अनी शटकार आंचे आतज़ बाजी असले शिवाए ते शक्क्य नाई है कि मान चार शटकार तर गरजे चैत त्यानंतर एकादा चा उकार आणी एकादा ड सटी अत बागाई से कोंड मैदाना उरेते हिला भी अन्नी अपल्या या एका शटका मदे पास धावा दिले आत अणी एक गड़ी बात केला सवरब मालावट तेता है तता गोलंदाजी साटी आणी सीए आशिश पास चेंडू मदे चार दावान वर खेलता है डावे हाताचा ओर दिविकेट मारा हा मात्र चेंडू शटकारा साटी जातो का बगाई चै पंचांचा इशारा पंचा खात्री करून गेता है कि आणी सीए आशिश पास चेंडू मदे चार दावान वर्खेलता है तो चेंडू हाजा तो चरोर सीमारे शेकडे चेंडू अडून शेके परेंतों दूसरा दावे साटी जोर कस दावता है दोनी फलंदाज आणी दूसरी दाव पूर्ण होना चाथ पंचांचा इशारा दा दाव आपली ते पूर्ण करू शेकले नहीं साट्वा फलंदाज बाद जाला है आणी सात्वा फलंदाज बादनंतर दाव संक्या पंचात्तर वर बावेश है बादून मैदानाचा बाहर परतलेट सीय आशिश नॉन साइकरेड़ वर आहे पाचेंडू खेलून चार दावान वर खेलता है नविन फलंदाज मैदाना मदे आहे निव बैट्समन नेम प्लीज निव बैट्समन नेम प्लीज रिशिकेश राथी है नविन फलंदाज चार चेंडू बावीज दावा त्यातली एक दाव कमी जाली एक चेंडू कमी जाला एक वीज दावा आणि तीन चेंडू मंजयाता हा सामना जवल पास जिंकल्यात जमाये चालेंजर्स नी पैट्रियोटला तीन शटकार दोन चेंडू मदे एक वीज दावा काहड़न हे अशक्य है आणि हा सामना किती दावाने जिंकतो एवड मत्र अता उच्छुक्य बाकिये पूर्चा चेंडू दावे हाताचा ओर जिवे केट मारा हा चेंडू जातो जातो एतो लोंगा उन कडे छित्रक्षक अनी चेंडू अडवला है दूसरा दावे साटी दावतायत अणि या दोन चेंडू एचा बाकिये आणि जिंकने साटी अजुनी एकोणी जावा बाकिये तर किती दावाननी हा सामना दिंकनार 17-18 कित अउदा अनि शटकार मारला तर मात्र बारा हा मत्र एक दाव मेलना रहे आणि या एक दावेने अंतर कमी धल अशारिती ने हाँ जो सामना है तो जिंकला है पेट्रियाट चा विरुद्ध चालेंजर्स याननी मलावट्त हा सामना तेनी 17 धावन जिंकला सावा स्कोर कार्ट चा हिशवानी ते अपलेला सांगना तील अ अशारिती नहा सामना संपला आणि जसाही पूर्चा सामना सुरू है इल आमें अपलेला शाम देश मुख एड़ोकेट माजे सहकरी यांचा सह आपलेला परत मैदाना वर घ्यूनियू तो परियंत आपन स्टूडियों मधे जावियाद धन्यवाद सामना परो मकाला जोनियू तो अब भूपलेला शामना है विल्फित सह बढ़ेला मैदाना शुट मैदाना शाएट्रार कर दो दिल एकडास कार्ण भूर्चा सेल चतिता जावियाद नाकरा शारर। करनें दूझ लूपार शांटा कर लोगसे लुटा रहा ज़ांसे चानुसाल लोगकार लोगका अल्जाना क्या भागा है पुर्टा काम थ्याहिए भीनें थ्यु कराबार बनाइश। और द्किन झालिक सिव 대해서 चदें तो सिन्वाफ जापट पाइब शब्सक और नहीं, तो मिपाइब ना चूरु होना, तर दंतो मों जण जाने खेनaters बत्र घ्यान. कि यापनत्र का दो के जाने खेन בהलन सिय और हमने निन कुषू है ता. कि अधिए कि अधिए अधिए टॉर अधिए कि अधिए अधिए आद अधिए गो यह बाला सबस्ट बगई गो है उजदिए सुट सेंटेट गोपल कशीर आपनां क Plot क्यांतर एंठें के उस के अपनेटा करें कंशी हेशे नजी है कि निद्ध पसे अब तक भ दॉम व्हसे ही अग्छ विए जो हूップ की बालगा हुआ हूए कैल रख सुछि कुछे हैं कि यह शुवम है मैंन अब दी मैंच आहेद और इस्टूंट अब दी मैंच आहेद निस्टूंट अब दी मैंच आहेद ग्राउंड सुमाण करपे आ मार्किन सब्सक्राइब जावे अशी दुनंती में अपना सकरतु है अब दी मैंच आहेद अब दी मैंच आहेद अब दी meets sąब इन मैंच vigor झाल झाल क्रपया दोनी संगांचे जे बारावे खेडू है ते कॉमेंटरी बॉक्स मदे आवे दोनी संगांचे बारावे खेडू पॉक्स मदे गांचे ले खेडू है तोनी जे फिर्ट बॉक्सित बॉक्स मुझे बारावे खेडू नहीं दुरें प्याश्य को सुब्रेड करता हो न। नहीं जालों उयत नगी हो अ पाःम मौममद इलाभी हरा है ग्रिश्रा सुल हूरा सह्टप्र ने लिए आज का आठवा मैच जारी है जब कि सीए कैपिटल मैधान पर उतर चुकी है सी ये राजे शेडा खेल रहे हैं एक रन बनाकर सारंग सराव खेल रहे हैं दो रन बनाकर जबकि अर्जुन लाहोटी की गैन दाइने हाथ से राउंड दिविकेट येस येस सी ये राजे शेडा के लिए एक पर हलके से गैन को केला ओफ साइड में कट करने की कोशी इस गैन पॉइंट पर फील्ड भी बिना किसी रन के सारंग सराव दो पर सी ये राजे शेडा दो पर जबकि पहला वोर चल रहा है जिसे अर्जुन लाहोटी अंजाम दे रहे हैं अपने तरफ से काफी फैलावा फील्ड है बिल्कुल मिडल स्टम से आफ्टम के दरफ आती भी गैंद बैट्स्वन के उपर पूरा अंकोश बिल्कुल लैंग्ट और लाइन में गैंद बाजी करते वे अर्जुन लाहोटी अपने तरफ से जबकि और कि समाप्ति वे इनके पहले केवल चार रन खर्च किये उन्होंने अपने तरफ से इसा रंग चार गेंदों पर दो रन बनाकर केल रहे हैं सिये राजे शेड़ा केल रहे हैं दो गेंदों में दो रन बनाकर और टीम की रन संक्या है चार रन सिये स्कॉर्पियंस गेंद बाजी कर रही है वहां सिये कैपिटल्स बल्ले बाजी कर रही है स्पींद गेंद बाजी आकरमन पर लेक्ष्टम के बाहार गेंद निकली वाइड के रूप में रन संक्या में बढ़ोतरी पांच पर रन संक्या पहुँच रही है कैपिटल्स की और सिये शशांक तो लवानी गेंद के रूप में अच्छी गेंद जगा बनाने की कोशिश में इतने बाहार निकल चुके कि गेंद स्टंप से उपर से विकेट कीपर के पास बिना किसी क्षटी के बिना किसी रन के स्कोर अभी भी पांच रन उसी प्रकार से फ्लाइटेट गेंद सीदे बैक तुदी बोलर अच्छी नियंतरन भरी गेंदे नो बॉल के रूप में अम्पायर का इशारा फ्री हिट का एक मौका है बैट्स्वन्ट टीम के पास लेकिन किसी प्रकार का कोई बड़ा स्टोक नहीं गेंद पीछे निकली डीप बैकवर्ट स्क्वेर लेक्स से डीप मिड्विकेट से आकर फील्ड करते एक रन मात्र किवल इस फ्री हिट पर उसे एक रन के सहारे रन संक्या पहुंच रही हैं साथ पर गेंद हवा में कैच की संभावना को खत्म न करने से पहले बहुत अच्छा कैच किया बिल्कुल सयम रखा अपने आप पर अंतिम चणों पर ऐसा लगा कि कैच को जा नहीं पा रहे हैं लेकिन बहुती सुरक्षीत रूप में अपने हाथ में कैच को पाया और एक सारंग सराफ जो एकागरता डून रहे थे अपनी आखिरकार एकागरता खोब बठे और वापस के पविलें मंश कर दो छिए राजेश हेडला तीनदन पर खिल रहे हैं जबकि विकच पाया स्येख बे 사्जाग डोलवा नहीं अच्छा मिश्रन किया तोलवानी ने अपने गेंदों में फ्लाइट अच्छा रखा मिश्रन किया उन्होंने और मिश्रन भरी गेंद वाजी करते वे बहुती सुन्दर कैज किया जबकि शेशांक तोलवानी की गेंद पर अब है पाटील ने कैपिटल के 12 लेयर करपया कमेंटरी बॉक्स में पधारे आपको बिनती हैं कैपिटल के 12 लेयर प्लीज कम इन दे कमेंटरी बॉक्स है वी आर वेटिंग वा यू यू सियर आजेश के साथ देने के लिए नया बैट्समन के रूप में दाइने हाथ से हलके हाथों से कलायू से मोडा की जैसे ही देगे इन देखा की कोई अत्रिक्त जोखिम नहीं उठानी है कलायू के सहारे बिल्कुल टैप किया एक रन के साथ नौन साइकरेट पर पहुंचे लराहूल बलोड पहुंचे नौन साइकरेट पर एक रन के सहारे कुल रन संक्या आठ पर एक विकेट के नुकसान पर तोलवानी की गैन फिर से उसी प्रकार की गैन्द में गती नहीं दे रहे है फलसरू बैट्समन को स्ट्रोक करने में आजादी नहीं दे रहे है बिलकुल हलकी गैन्दे स्पीड में उनका परिवर्तन दिखाई दे रहा है फलसरू बैट्समन को बिलकुल देखकर परक्र गैन को खेलना पड़ रहा है आठ रन एक विकेट के नुकसान पर सीय राजे शेडा तीन रनों पर एक रन पर उनके साथी बैट्समन राहूर पलोड बैक तुदी बोलर बहुती सुन्दर खेतरक्षन तोलवानी का सीय शेशांग तोलवानी बहुती खुबसूरत ओहर की समापती उनकी होती भी हलकि एक फ्री हिट जरूर मिला लेकिन कोई ज़्यादा फाइदा नहीं लेकिन केवल चार रन खरच किये उन्होंने एक विकेट पाया अपने टीम के लिए एक नियंद्रित बरी बारी के उपर अंकुष लगाते वे गेंद बाजी की उन्होंने स्कोर दो और किसमापती पर आठ रन एक विकेट के नुकसान पर सीयराजेश खेल रहे हैं तीन रन बनाकर साथ गेंदो में और एक गेंद में एक रन बनाकर खेल रहे हैं नए गेंद बाजी के लिए कौन मोर्चे पर लगाया जाते हैं देखते हैं हम हमारे कॉमेंटरी बॉक्स एंड के तरफ से अठ्रा नंबर की जर्सी पहने वे गेंदबाज मोर्चे पर लगाया गया है गौराव ललित गौराव ललित तयार होते वे जगह पर खड़े खड़े खेलने की कोशिश में फ्लाइट में बिट किया गौराव ने बैट्समंड राहूल को और बिना किसी रन के डॉट के रूप में गैंद वापस गैंद बाज के पाद सीए कैपिटल स्कॉर्पियंस बिलकुल काटे भरी गैंद बाजी कर रहे हैं नियंत्रे ते इस बार गैंद ने बाहरी किनारा लिया और इसे के साथ वे आउट राहूल लगातार कोशिश कर रहे थे इस बार गैंद के लाइन में परिवर्दन किया गैंद अंदर आने के बजाए बाहर निकली बीट किया बैट्समंड को और उपरी किनारा लेकर गैंद विकेट कीपर के पास विकेट का होता हुआ दूसरा पतन सीए कैपिटल दूसरा विकेट का पतन दो और समापती के बाद तीसरा और चल रहा है आट रन दो और किनारा लेकर साइंद सीए राजे शेड़ा लगातार बने हुए है क्रीज पर उनका साथ देने के लिए चौथे बैट्समन आ रहे हैं उनके टीम के कौन आते हैं मिदान में देखेंगे हम केदार पांडे के उपर जिम्मेदारी है एक बड़ा नाम है क्रिकेट का केदार पांडे और उनके टीम के लिए बड़ा काम करने की जरूरा है दो विकेट खोये हैं आपस में मंतरना चल रही है किस प्रकार की बात है एंपायर से कुछ उन्होंने सलाह की और फिर अफ स्ट्राइकर एंड पर शाम के समय में जब रोष्ण में क्रिकेट खिला जा रहा है तो जोश बढ़ रहा है क्रिकेट के प्रती होश बढ़ रहा है एक सजीला मंजीला क्रिकेट होने की तैयारी में बहुत ही खूबसूरा स्ट्रोक पहली बार निकला बल्ले से केदार पांडे के है अच्छा स्ट्रोक थोड़ी सी शॉट आप लेंड गैन मिली उनको बिल्कुल कमीट किया उन्होंने अपने आपको फ्रेंट फुट पर और गैन को ऊपर से लौफ्ट किया चार रनों के लि स्कोर ने पहला चौका लगा इस बार सीए कैपिटल्स का बारा रन पर स्कोर जाप महुंचा है गवरव लली तयार केदार देख रहे हैं अमपायर से कुछ बात करना चाह रहे हैं लेकिन अब संतुष्ट है फील्ड का मुएना करेंगे तो चार फिलाड़ी आउन साइड मे आउप साइड में सीधा स्ट्रोक बहुती सुंदर फिल्डिंग बहुत सुंदर फिल्डिंग सराना उनके साथी खिलाडियों से फिल्ड करने के लिए सीधा फिल्डर के पास बैक टूदी बोलर उसी प्रकार के फिल्डिंग सामने जो फोटो कीज रहेगी तेज जी आपको यहां पर आमंत्रित किया जाता है इमेज के लिए मैन आप दिमेज के लिए निकल पड़े है वे भी अदाइने हाथ से ललीत की गैंद गवराव ललीत है अलगी वे गवराव की गैंद और स्थम के बाहर निकली बीट किया लगातार ललीत के और किसमापती भी ललीत ने अपने इस पहले और में चार रन दिये एक विकेट लिया और बहुत ही नियंदरित भरी गैंद बाजे उन्होंने अपने तरफ से की है चोते वर की शुरुआत होने कि तयारी में केदार खेल रहें हैं केदार पांड़े खेल रहे हैं चार रन बनाकर चार गेंदोंए एक चौके की मदद से तीन रन बनाकर सीयर अजे चेड़ा कहल की मदद से नए गेनबाज के रूप में हलकि सी ये शेशांग तो लवानी ने इसके पहला और बहुत अच्छा गेनबाजी की थी स्पिन आक्रमन लगया गया है मोर्चे पर अच्छा मिक्स अप कर रहे हैं तो लवानी तयार हो रहे हैं सीए हेडा गेन की रफ़तार ने बीट किया खिरकार बैट्समन को गेन बल्ले पर ठीक डंग से आई नहीं और विकेट कीपर ने गेन को फील्ड किया लगबग उसी परकार की गेन इजबार वाइड के रूप में गेन निकली लगबग फुल टॉस गेन थी गेन को करेक्ट नहीं कर पाएं बहुत धीमी गेन दे कर रहे हैं फल्सरू बैट्समन टाइमिंग नहीं कर पा रहे हैं गेन फिर से लुड किया ओफ साइड में बिना किसी रन के स्कोर अभी भी तेरह पर दो विकेट के नुकसान पर चवता और चल रहा है हर टीम में छे सीएं खेल रहे हैं बाकी टीम में स्टूडन्ट पांच है कुल मिला करके ग्यारा की टीम खेल रही है मैदान पर फिसी फिर से लगबक स्टम को छोड़ती भी निकली गैंड अच्छा फ्लाइट कर रहे हैं बैक पूट पर खेल रहे हैं फ्रन्ट पूट पर आने के लिए कोई आजाद ही नहीं हुने फल्सरूप इस बार इसी प्रकार की गैंड नो बॉल का इशारा अंपायर द्वारा फ्री हिट का इशारा आने की तैयारी में फ्री हिट लेकिन इस बार अच्छी गैंड तोड़ सी गुड लाइन स्पॉट से उपर उठी गैंड विकेट कीपर के पास ने कली बिना किसी रन के स्कोर अभी बिच्छे उदाहां पर 14 फॉर टू इन दी ओर नमबा फॉर्थ अच्छा स्टो के जटाया थीक बोलर के पीछे आकर के फील्ड करते आफसेड से लांग आउन से आकर के सीधा थ्रू करते वे केबल एक रन अच्छी फील्डिंग पूरे पुरवा नुमान के सा अपने बाईं तरब दोड़ते वे पाटीन ने फील्ड किया एक रन के साहरे रन संक्या पंद्रह पर चवता और चल रहा है पंद्रह अंपायर का इशारे का आउस्टम के बाहर इस बार भी रन नहीं बनार उबर के समाप्ती भी चवते चवते उबर के समाप्ती पर पंद्रह पर दो पंद्रह पर दो रन अगर देखा जाए तो प्रोजेक्टेट स्कोर अभी 38 का बता रहा है मुझे तीन दशमलो साथ पांच रन प्रतियोर के उससे रन बन रहे हैं पांच वावर शुरुवात होने की तयारी में केदार पांडे खेल रहे हैं पांच गेंदों पर चार रन पर सीए राजे शेडा के लिए तेरा गेंदे खेल कर चार रनों पर सीए शेशंग तोलवानी ने दो और की गेंदबाजी की जबकि पांच वावर शुरुवात हो रहा है गवराव आ रहे हैं गेंदबाजी के लिए शुबम आ रहे हैं शुबम ठोड़े की इस गेंद को बिना किसी रन से खेल दिया बिना किसी रन से खेल दिया पंद्रा परद्रप की दो रन संक्या है आगे का आखोदे काहल सुनाने के लिए मेरे साथी एड़ोकेट शाम देश मुग जी धन्यवाद सर और काफी रोमांचकारी मैच इस प्रत्योगी ताका दोनों ही टीमें काफी मजबूत है और एक अच्छा शॉट यहां पर आता हुआ लोग लक्षे तरसे और गेंद सिमा रेखा को पारकर देव निकल गई चार रन के लिए एक अच्छा लक्षे देने की कोशिश यहां पर होती हुई टॉस जीता है स्कॉर्पियन ने और आमत्रित किया हैं बले बाजी करने के लिए कि अच्छा पर को आए यहां पर खोया है तो सच्छिन सुष्टिकर सर अच्छा में खड़े थे और एक खूपसुरत सा कैच यहां पर किया है तो इस तरह से राजेश हेड़ा आउट होकर वापस लोट रहे पैविलियन के तरफ यह तीसरा विकेट यहां पर खोया है सिए कैपिटल्स में के अंदर लिये हैं स्कॉर्पियन ने और जो निरने लिया है टॉस जीतने के बाद गेन बाजी करने का बिल्कुल सही साबित होता हुआ यह निरने केवल उन्नीस रोनों के ऊपर तीन महतों पुन विकेट यहां पर लिये हैं कैपिटल्स के स्कॉर्पियन के गेन बाजों ने इस बार आओ यहां पर और एक विकेट लेक स्टम के तरफ निकलती भी गेन को बोटने की कोशिश और गेन ठी से बल्ले पर नहीं ले पाए बल्ले बाज गेन बल्ले के ऊपर हिस्से से कोने से लगती भी हवा में आई और एक खुबज़ूरा सा कैच यहां पर किया गया शॉर्ट मिड़ा उप्शे तरम है एक विकेट यहां पर और खोया है और यह है कैपिटल्स के स्कॉर्पियन के गेन बाजों है इस बार आद यहां पर और एक विकेट अर्जुन लहोटी थे शॉट कवर चेत्र में और यह खुबज़ूरा सा कैच यहां पर किया गया बिल्कुल एक के बाद एक विकेट यहां पर कैपिटल्स निखोया है तो बिल्कुल बैक फुट के उपर उन्हें धकेल दिया है स्कॉर्पियन के गेन बाजों ने काफी दबाओ और देखना है किस तरह से इस दबाओ से बाहर निकलती है कैपिटल्स की टीम केदार पांड़े एक छोर से बल्ले बाजी कर रहा है एक चौका लगाते हैं लेकिन दूसरी छोर से विक्टे यहां पर गिर रही है और स्तम के काफी जादा बाहर ये गेन तो इसे वाइड गोशित किया है अमपर ने तो एक रन और जुड़ता हुआ कैपिटल्स के खाते म है रन संक्या अब आगे बढ़ते वी बीस रन चार विकेट के नुखसान पर अच्छी गेंद सुरक्षात्मक तरीके सही से खेला देखा कि गेंद आफस्टम के उपर है अच्छी गेंद है तो उसे सनमान देते वे खेला है बल्ले बाज सुयोग माराठे ने 24 विपर गेंद युपर अग sporting ही अगली गेंद इस बार आगे निकलते हुए खेला गेंद बाज सर के ऊपर से खेला स्रुष्टी काफी तेजी से गेंद के उपर काफी एक्टिव रहते हैं सचीन सुरुष्टिकर काफी तंदुरुस्त है और बढ़िया उन्होंने फिल्डिंग करते हैं कि इनको वापस किया और इस तरह से यह और यहां पर समापत होता हुआ एक रन यहां पर और जुड़ चुका है कैपिटल्स की खाते में तो रन संक्या 21 के उपर पहुंच चुकी हैं चार विकेट के नुफसान बर फ्वेंटीवन फॉर फॉर अप्टर फाई ओवर्स पांच ओवर अभी और आने हैं तो देखना है कि आने वाले पांच ओवर्स में कितने रन बनाते हैं कैपिटल्स फिलाल काफी दबाओ में हैं काफी मुश्क में लाकर खड़ा किया हैं स्कॉर्पियन ने कैपिटल्स को और काफी हद तक अब दारो मदार केदार पांड़े जी के कंदों के उपर हैं अब देखना है आने वाले ओर्स में केदार किस तरह से बहले बाजी करते अपने टीम के लिए बिंस का समय कर दोना है अर्जुन लाहोटी अच्छा शौर्ट इस बार वाईडिश लॉंगान के ऊपर से और फिल्डर गेंद के नीचे बढ़िया क्याच श्रीकान तते वहाँ पर फिल्डर काफी तेजी से गेंद के नीचे आए आकाश बलाड थे और उन्होंने कैच किया हैं तो बड़ी आग्याच यहाँ पर होता हुआ इस तरह से एक विकेट यहाँ पर और खोया है क्यापिटल्स ने अगर्ण लाहोटी की अगली केंद पॉइंट की तरफ के लाफिल्डर वहां पर मौजूद बड़िया क्रिकेट आज जो तोस जीतने के बाद गेंबाजी करने का निरने लिया है बिल्कुल अपने निरने की उपर खरे उतरता वह सभी गेंबाज और खिलाड़ी बिल्कुल सही लाइनलें के साथ गेंबाजी भी हो रही है और कैचिस भी यहाँ पर ले रहे हैं सभी लाड़ी अर्जुन की अगली गेंद आप स्टम के उपर से निकलती भी गेंद और एक पॉइंट के तरफ और यह चटे विकेट का पतन और काफी मजबूत टीम के स्वरूप में उभर रही है स्कॉर्पियोन की टीम बड़िया क्रिकेट छे विकेट यहाँ पर खोय है कैपिटल्स ने और रण संक्या है केवल 22 रण केदार पंडे एक छोर से खड़े हैं लेकिन उन्हें बल्लेबाजी करने का मौका नहीं मिल रहा है पांच गेंदे उन्होंने खेली है एक चौका लगाया है चार रण मनाते हैं लेकिन सामने की छोर से लगातार विक्टे यहाँ पर गिरती जारी है कैपिटल्स की अर्जुन लाहोटी साहिल खेला है कवरक्षेत्र से डीप कवर से फिल्डर गेंद के उपर आते कि इनको फीड करते एक रण के साथ अपना खाता यहाँ पर खोला है साहिल तो इस एक रण के साथ रण संक्या अब आगे बढ़ते हुए 23 के उपर छे विकेट की नुकसान पर और काफी देर के बाद केदार पांडे अब आये हैं बाले बाजी करने के लिए कि अच्छा शौट कवर चेत्र से फिल्डर काफी तेजी से आये गें को फीड करते हैं गिर पड़े वहां पर लेकिन गेंद को नहीं छोड़ा और निश्ची तुरूप से दो रण बचा है अपने टीम के जन्होंने पिछले ओर में एक कैच किया था कि रिकान ने अभी अभी ये कैच किया था वही श्रीकानत ने बड़िया फिल्डिंग की है आकाश ने कैच किया था हमारे साथी बता रहा है कि कैच आखाश ने किया था एक रन यहां पर मिलेगा अर्जुन लाहोटी है फिल्डर और इससे एक रन के साथ रन संख्या आगे बढ़ रही है 26 के उपर 6 विकेट के नुप साथ पर और यह साथवे और की गेन बाजी चल रही है और निकेट लाटें अच्छी गेंदा निकेट की ऑफस्टम के थोड़ी बाहर मुड़ती हुई यह गेंद शौट खिलनी की कोशिश जरूर की केदार पांडे जी ने लेकिन गेंद के लाइन में नहीं थे और इसी के कारण गेंद और बल्ले के बिच कोई तालमेल नहीं हुआ इस बार आफस्टम के काफ़ी जादा बाहर गेंद इससे वाइड गोशित किया है अमपायर में तो एक रन अतिरिक रन के साथ जुड़ रहा है कैपिटल्स के खाते में पिर एक बार आफस्टम के उपर से निकलती भी गेंद को खेला है कवर पॉइंट के उपर से और देखना है अमपायर का इशारा लगत तो रहा है कि यह छे होने चाहिए हां बिलकुल छे रनों का इशारा खुबसूरत सा सिक्सर के दार के तरफ से आता हुआ कि इसे टैप किया पॉइंट चित्र में और यहां पर मौका है दूसरा रहन लेने का दूसरा रहन भी आपर पूरा कर लिया है के दार में एक ही लिया है माफ कीजेगा एक हैं कि अगरे आगे बढ़ती भी 35 रन हो इसकोरर विवेक घुगे जानकरी दे रहे हैं कि पैंटीस रन हो चुके हैं साथ साथ वह और चड़ रहा है और अच्छे विक्ते हम पर खोई है कैपिटल्स के लाटे की यह गेंद इसे हलके से टैप किया मिडॉंग चेत्रस के तरफ और काफी तेजी से अर्जुन लाउटी गेंद के उपर आते लेकिन एक रन लेसे नहीं रुपता है और इस एक रन के साथ रनसंग के आप आगे बढ़ती हुई 36 रनों के उपर पहुंच चुकी है 36 पर 6 लेकिन आज इस मैच के उपर गेंद बाजी करने वालों का बोल बाला रहा है जो पहले टॉस जीतने के बाद गेंद बाजी करने का निन्दे लेते हुए एक के बाद एकी विक्ते यहां पर लिये हैं कैपिटल्स के और विल्कुल मुश्किल में लाकर खड़ा किया है कैपिटल्स को एक बार अच्छी गेंद ऑफस्टम के उपर से निकलती भी थोड़ी सी बाहर थी यह गेंद लेकिन उतनी भी जादा बाहर नहीं कि जिसे वाइड गोशित किया जाए और इसी के करन यह और यहां पर समापत होता हुआ और जब यह और यहां पर समापत हो चुका है तो यह और नमबर त्था साथ और रनसन क्या है चातीस रन छे विकेट के रुपसान पर और इस तरह से 7 वाजं रहा है तो बैटिंग का पावर प्ले यहां पर लिया जा रहा है और उसी का इशारा यहां पर आता हुआँ, बनाता है और साथवे विकेट के लिए 14 रोनों की साज़ेदारी हो चुकी है इन दोनों ही मल्ले बाजों के बीच निकेट लाटे ने पिछले और में 11 रन दिये थे अर्जुन लाउटी ने दो और में 8 रन देते वे दो विकेट लिये हैं अच्छी गेंबाजी की हैं अर्जुन लाउटी ने 36 पो 6 अफ्टर 7 ओर तीन ओर अभी और आने है अब है पाटील यहां पर कुछ देर के लिए हवा में गेंद कैच करने की कोशिश श्रीकांत महापर थे फिल्डर बिल्कुल आसान सा कैच लेकिन नहीं ले पाए तो एक कैच मातर यहां पर छूटता हुआ काफी वक्त तभी था और गेंद हवा में भी थी काफी देर तक और इस तरह के कैचेस नहीं चूकने चाहिए इसका खामियाजा भुगत ना पड़ता है अगर इस तरह के कैचेस अगर छूटते हैं तो इस बार शौट स्क्वेर लेक चेतर में खेलते हैं काफी तेजी से नि बिल चुका है क्यापिटल के लिए तो और अग्याब 49 रूपर पहुंच चुकी है थर्टिनाइन पॉसिक्स केचेतर पंड़े खेलड़े हैं 13 रन बनाकर साहिल पटेल खेलड़े हैं 6 रन बनाकर तो 17 रनों की साजेदारी हो चुकी है साथ वे विकेट के लिए अब है पार्टील हमारे दुरवाली छोर से इनके सामने है केदार अच्छा शौट नो मैस लैंड गेंड पॉइंड के उपर से चार रन यहां पर मिलेंगे इस तरह से रन संक्या 43 के उपर पहुंच चुकी है केदार के उपर काफी हद तक दारों मदार काफी अच्छे खिलाडी है केदार पांडे और कोशिश कर रहे हैं कि एक अच्छा लक्ष अपने टीम के लिए यहां पर रखे और उसी की कोशिश यहां पर होते हुई कि नो बॉल का इशारा यहां पर आ चुका है कि प्री हिट भी होना है कि प्री हिट का मौका यहां पर ता लेकिन उस मौके का फायदा यहां पर नहीं हुआ है रण संक्या चवाली से रण छे विकेट के रुक्सान पर फॉटिफोर फो सिक्स सतरा रण मनाकर केदार पांडे बल्ले बाजी कर रहे हैं तेरा गेंदों का सामना करते वे दो चोके और एक छक्का लगाया है उन्होंने यह आठ वे और की गेंद ब पीच तालमेल की कमी और इस तरह से एक महत्वपुन विकेट केदार पांडे जी का खोया है कैपिटल्स ने 4447 अच्छी साजेदार यहां पर हो रही थी अच्छी बल्ले बाजी केदार पांडे के तरफ से हो रही थी और कुछ आशा यहां पर जागरूत होई ती K40 की केदार कुछ अंत तक खेलेंगे और एक अच्छा लक्ष यहां पर रहेगा लेकिन ğa ऐसा नहीं हुआ और थोड़ी तालमेल की कमी केदर और साहिल पटेल के बीच इस रन को लेने के लिए और आखिरकार एक महत्पुन विकेट यहां पर खोया है क्यापिटल्स ने केदार पाड़ने का सत्रा रनों का योगदान दिया है केदार ने और अब नए बल्ले पाज आये हैं अमर टवानी 44.47 चमालीस रन साथ विकेट के नुक्सान पर अब इपाड़िल की अगली गेन हलके से टैप किया मिडॉन शेत्र के तरफ और एक रन पूरा कर लिया है और इस एक रन के साथ अपना खाता यहां पर खोला है अमर जी ने तो इस तरह से जब आठ और का खेल समाप्त हो चुका है तो आठ वे और के समाप्ती पर रन संग क्या है 45 रन साथ विकेट के नुक्सान पर 45 पर 7 बड़िया क्रिकेट C.A.P.L. सीजन चौदा चल रहा है और अगबाद शहर के खूपसुरत से मैदान M.I.T. कॉलेज के ग्राउंड के उपर ये प्रतियोगीता आज से शुरू हो चुकी है 14 वा सीजन और इस साल नयापन ये है कि ये प्रतियोगीता और एक अच्छी गेंद और क्लीन बोर्ड होता है यहां पर बल्ले बाज और इस तरह से ये आठ वा विकेट खोया है क्यापिटल्स ने साहील पटेल आउट होकर वापस लाट रहे पैविलियन के तरह तवानी जी आउट रहे हैं माप कीजेगा अमर तवानी आउट हो चुके हैं साहील पटेल है अभी मैदान में क्या है कि अच्छी गेंद यहां पर अच्छी गेंद यहां पर कि फाइफ और एट पैंतालीस रन आठ विकेट के नुक्सान पर यह स्कोर और इज्वान खान नए बल्ले बाज अनिकेत लाटे हैं गेंबाज अच्छी गेंद यहां पर टप्पा खाने के बाद थोड़ी सी बाहर की तरफ मुड़ते भी और श्विंग जिसे कहते हैं और बिल्कुल सही गेंद गुड्लेंड स्पॉट के उपर टप्पा खाते भी यह गेंद कोई मौका नहीं था बल्ले बाज को कोई जगह यहां पर नहीं मिली है इस गेंद को खेलने के लिए इस बीच इस बार फुलर लेंद की गेंद थीक से बल्ले पर नहीं ले पाएं थे बल्ले बाज शॉट खेलने की कोशिश जरूर की अच्छी गेंद बाजी इस ओर के अंदर नहीं कित लाटे काफी अनुभवी खिलाडी है बिल्कुल बांद कर रहा है बल्ले बाजों को और नहीं कित के अगली गेंद इस बार अच्छा शॉट लोगों शेत्र में फिल्डर हैं वहां पर दूसरा रन लेनी की कोशिश और य इन बाज के हाथ में आगे निकल पड़े थे बल्ले बाज और इस तरह से और एक विकेट रनौट के रूप में यहां पर खोया है और इस तरह से 46 रन बनाएं कैपिटल्स ने और उनके सभी खिलाडी लौट चुके हैं तो यहां पर लक्ष्य रहेगा 47 रनों का स्कॉर्पि उनके लिए और यह देखना काफी रोमांज का रही होगा कि कितने ओर्स के अंदर इस लक्ष को पूरा करते हैं स्कॉर्पियंस या फिर कैपिटल्स उन्हें रोकती है इस खूब चुरत से मैच का आखोदेकार सुनाने के लिए हम फिर एक बार आपके साथ में आएंगे जैसे ही बल्लेवाज मैदान में आएंगे तब तक के लिए हम आपको हमारे स्टूडियो वापस लिए चलते हैं धन्यवाद झाला आपके साथ में आपके साथ में बल्लेवाद झाल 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 आज और अच्छी फिल्टिंग के साथ सीधा थ्रो गेंदबाज के हाथ में केवल एक रन के उपर संतुष्ट यहां पर होना पड़ेगा स्कॉर्पियों के बल्ले बाजो को और इस तरह से जब अच्छे और का खेल समाप तो चुका है तो रन सका है 28 रन तीन विकेट के नुखसान पर शशान खेलने हैं 9 रन बनाकर श्रीकान खेलने हैं 2 रन बनाकर अर्शल पाटनी एक और की गिनबाजी की केवल 5 रन दिये वेंकटेश ने पिछले और में केवल 2 रन दिये तो अच्छी गिनबाजी यहां पर हो रही है 24 गिंद में 19 रन चाहिए 19 रन रिक्वाइट विन्द मैच और गिंदे बचिवी हैं 24 मैच धीरे धीरे रोमांचक मोड लेता हुआ और हल्किसी ठंडी हवा की लहरे चल रही है मैदान में और अंगबाद के MIT कॉलेज का यह खूबसुरत सा बिलकुल हरा भरा मैदान है जहां पर एक खूबसुरत सी प्रत्यविगिता जिसका 14 वर्ष चल रहा है पूर्टीन्थ सीजन सीए पी एल जो सीए इसके अंदर खेलते हैं सीए और सीए पढ़ने वाले स्टूडन्ट और इस साल नयापन यह है कि यह डे नाइट के रूप में खेली जा रही है प्रत्यविगिता छेट टावर्स अपनी रोशनी इस मैदान के उपर बिखर रहे हैं और यहाँ पर थोड़ी सी तालमेल की कमीद होने ही बल्ले बाजो के बीच इसको एल लेक शेतर में खेला हुआ यह शोट और रंसंग के आगे बढ़ती भी तीस के उपर तीस तीन मिकेट की रुपसान था सत्रा रं नभी और चाहिए इस मैच को जीतने के लिए यह के इंड लेक्स्टम के बाहर होने के कारण इसे वाइड गोशित किया हैं अमपैर ने विशाल चवान और हसन जमाकान यह दो अमपैर है मैदान में तो इसे टैब किया कवर्ग शेत्र में रन लेले के लिए निकल पड़े थे बाले बाद नौस्ट्रा के एंड से लेकिन अरनाउट का मौका यहां पर लेकिन सुरक्षीत लौट चुके हैं अपने बैटिंग क्रीज के अंदर सीए शेशान इकतीस रन तीन विकेट की नुक्सान पर साथवे और की गिनबाजी चड़ रही है श्रेयश दमानी गिनबाजी कर रहे हैं इस बीच आगे निकल कर खेलने की कोशिश लेकिन सही टाइम यहां पर नहीं कर पाये थे बले बाद लिगबाद का इशारा यहां पर साता हूं और एक रन यहां पर जुड़ चुका है स्कॉर्पियों के खाते में तो स्कॉर्पियों पहुंच चुकी हैं 32 रनों के उपर कि अर्टीटू फॉट्री और पंधरा रन अभी और चाहिए इस मैच को जीतने के लिए गेंदेबचीवी हैं 21 बिल्कुल ठंडी हवा की लहरे चड़ रही हैं मैदान में काफी खूबसूरत सा वातवरन छे टावर्स अपनी रोश्णी इस मैदान को बिल्कुल जिल मिला रहे हैं और इस खूबसूरत से रोश्णी के बीच यह खूबसूरत सा मैच बिल्कुल रोमाचक मोड ले चुका ह कि देखना है कि क्या स्कॉर्पियन इस मैच को जीती है इस बार कवर शेत्र में खेलते वे एक रण काफी तेजी से पूरा कर लिया है दोनों ही बल्ले बाजों ने तो अब रंसंक्या 33 के उपर पहुंच चुकी है साथ वे और की गिनबाजी चड़ रही है कि चौदा रन अभी और चाहिए इस मैच को जीतने के लिए कि गेंदे बच्ची भी हैं बीस रन चाहिए चौदा कि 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 अच्छी फ्लाइट कि अच्छी फिल्डिंग अपने ही गेंद के उपर है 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 अब यहां पर एक अजीब गरीब क्याश करने की कोशी शौट के लाँ था नौन स्ट्राइड के बल्ले के उपर गेंद आकर टकराई गेंद हवा में थी इसे कैच करने की कोशिश की अगर इस तरह का कैच लेते तो बिल्कुल निश्यत रूप से यहां पर बल्लेवाज आउट हो सकता था एक अच्छा प्रयास चाउंतीस रन तीन विकेट की नुक्सान पर 34-43 अफटर 7 ओर्स चाउंतीस रन तीन विकेट की नुक्सान पर 7 ओर का खेल समाफ दो चुका है और 13 रन भी और चाहिएस मैच को जीतने के लिए चाउंतीस रन तीन विकेट की नुक्सान पर 7 ओर का खेल समाफ दो चुका है तेरा रन भी और चाहिएस मैच को जीतने के लिए और गेद्दे बचीवे हैं अटरा शशान खेल रहे हैं 10 रन बनाकर श्रीकान पाठा खेल रहे हैं 5 रन बनाकर और 12 रनों की साजेदारी हो चुकी है इन दो बल्ले बाजों के बीच श्रीयश दमानी एक ओर की गेद्बाजी की कोई मेडन नहीं 15 रन पाँच रन दिये हैं कोई विकेट नहीं मिला है फर्शल पाठनी ने भी एक ओर में पाच रन दिये हैं उन्हें भी कोई विकेट नहीं मिला है तो दोनों ही गेद्बाजों ने अपने पहले ओर के दर पाँच पाच रन दिये हैं अच्छा क्रिकेट एक रोमान चकारी मैच इस बार हवा में हैं गेंद्बाज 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 के नीचे कैच करने की कोशिश हम रठवानी थे एक कैच यहां पर छूटता हुआ 35 रन तीन विकेट के नुफसान था, 35 और 3 12 रन भी और चाहिए, अमर तवानी जी आफस्टम के उपर की गेंद्बाज हलके से टैप किया कवर्क शेत्र में, फिल्डर वहां पर मौझूद लेकिन एक रन लेसे नहीं रोक पाएंगे और धीरे धीरे अपने लक्ष की तरफ आगे बढ़ रही है स्कॉर्पियन, 11 रन भी और चाहिए, रिकांथ और शेशांग, आफस्टम कवर करते हैं, खेलावाई ये शोट, और देखना है, गेंद्बाज चार रनों के लिए सीमारिका को पार करते हुए, काफी देर तक गेंद्बाज हवा में, लेकिन सुरक्षीत शोट था, और ये चार रन यहां पर मिले हैं, डीप स्क्वेर लेक शेतर और डीप मिड्विकेट के बीच में ये शोट यहां पर खेला था, बिल्कुल अच्छा शोट श्रीकांथ के तरफ से और बढ़िया चौका यहां पर आया है, तो रंसंग के आगे बढ़ती हुए, चालीस रन, तीन व बाहर होने के कारण इसे वाइड गोशित किया है, अमपायर विशाल चावान जी ने, तो एक रन और जुड़ रहा है स्कॉर्पियन के खाते में, 41 फॉर थ्री, 41 रन, तीन विकेट के नुक्सान पर, टॉस बनाते हुए, इसे खेला है, ठीक से गेंद को अपने बल्ले पर नहीं ले पाये थे बल्ले बाज लेकिन एक रन जरूर चुरा लिया है, दोनों ही बल्ले बाजों ने, अब 42 के उपर पहुंच चुकी है, 42 फॉतरी, और पकेवल पांच रन, पांच रनों की आउशकता इस मैच को जीतने के लिए, लक्षा है 47 रनों का, और आज काफी अच ही सही लाइन लेन के साथ गेन बाजी करते हैं, बिल्कुल यहां पर बल्ले बाजों को रोकिये रखाता है, और शुरुआ थी कुछ विकेट भी चटकाए थे, और इस तरह से काफी दबाव में लाकर खड़ा किया था, लेकिन यहां पर एक साजेदारी की जरूरत थी, और श्रीकांत और शशांग के बीच 21 रनों की साजेदारी, और बिल्कुल अब जीत के लक्ष के नजदीक पहुंच चुकी है, स्कार्पियोन की टीम, चार रन चाहिए, गेन्दे बची में हैं 13, हमां में है गेन्द, और यहां पर एक चैच फिर छूटता हुआ, एक्स्ट्रा को वर्क शेतर से गेन्द सीमा रेखा गो पार करते में निकल गए और इस तरह से इस मैच को साथ विकेटों से जीत लिया है, स्कार्पियांस के टीम ने, सी एश शांक, मैं आप दी मैच, इसके बाद का मैच, सी ए फल्टन और सी ए स्टार्स के बीच, ग्राउंड्समन जहां भी हो, कृपया मार्किंग करनी है, आपको जल से जल मैदान में जाना है, मार्किंग के लिए, स्टुडेंट अफ दी मैच है गरोल अठी, और मैन अफ दी मैच है श्रीकांत, तुक्ड़ अफ दी मैच है श्रीकंत, झाल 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 कि यह पल्टन है कि यालीस नंद पांच विकेट के नुक्तान पर यह स्कूर इस बड़िया सा क्याइट अब भी ताही ने किया तो एलेक्ट प्रमें ने वाले बाद आये हैं कि यह विशाल कि यह पॉइंट के तरफ फिल्टर मौजूद कोई रन यहां पर नहीं मिलेगा आज काफी बहत्रीन फिल्डिंग की सजावड भी यहां पर की है और बिल्कुल सही लाइन लेंट के साथ गेंबाजी सार की गेंबाजों के परस्ति होती भी नज़र आ रही है इस बिच्छ सब्सक्राइब के नज़्दीक और गेंब तक नहीं पहुंच पाएं लेकिन काफी देर तक हवा में जरूर थी लेकिन काफी लंबा सफर यहां पर तैय करना था फिल्डर को तो केवल अगर अगर नहीं पर आया है कि पुरक्षीद है बालबाज अपने बैटिंग क्रीज के आप यह स्कॉर और समके काफी जादा बाहर यह जेंड इसा वाइड गोशित किया है अपार ने तो एक रही हां पर और जोगता हुआ पलतंगे शाथ है कि अगर अगर बढ़ती के वाली सुर्ण आज भी करते हुआ है कि पुर्टिफों फाइड एक बार उसी दिशा में और पिर एक बर वाइड यह नवा मैच यहां पर हो रहा है इस प्रसेजिता का अंती मुकाबला कल भी 9 मैच के ले जाएंगे और इसी तरह से लगाता चार दिन नो नो मैचेस के लिए जाएंगे और 19 तारीक को इस प्रतिवी ताके सेमी फाइनल और फाइनल मैच के लिए हैं यहां पर दो रन डौड कर पूरे कर लिए हैं लॉंगान के तरह कि इनको फील्ट करके वापस किया जाता है कि अच्छा लगते देनी की कोशिश रहेगी पल्दन की कि अच्छा लगता चार इसाल एक अच्छी गेंगे अच्छी गेंगे इस बार आफस्तम के तरफ जाते वे बल्ले बाज आज उनसाइड में खेलने की कोशिश इस समय नहीं पाया तो गेंगे को कि अच्छा शॉट यहां पर कवर पॉइंट से तरह से खेलावा अच्छी फिल्डिंग और सीधा त्रों विकेट की पर कि अच्छा ओर यहां पर समाप्त हो चुका है कि यह सचीन सोनी जी के तरफ से इस और में केवल शेरन आया है और एक महत पून विकेट धीन एनिमोने क कामिया भी मिली है तो अब साथ और का फिल जब समाप्त हो चुकायत पर अच्छा है अच्छा पांच सुकेट में उक्तान पर कि यह विशाल के रहे हैं एक रह मना कर सौम्या काला के रहे हैं पांच रह मना अच्छी गेंद आई तो नो ने दुर्वाली फोर से आया है जन्माजी करने के लिए बड़ी अगेंद बाजी यहां पर हो रही है ताही की अगली गेंद इसी शौर्ट गेंद हवा में और एक अच्छा शौर्ट यहां पर पॉइंट और कवर के बीच में से चार रन यहां पर मिलेंगे इसी के साथ पचास रन भी पूरे हो चुके हैं फल्टन के अगा आए अगा और आए अगा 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 तो फिटी फोफाइंट आए अगा वावन नंपांच फिकेट की को फ्सान पर हैं तो तुमने का लाग च्रेड़ है नौरन मना कर इस बीच एक अच्छा शौर्ट फिर एक बार लेकिन इस बार फिल्डर हैं केवल एक रन यहां पर मिलेगा दूसरा रन लेनी की कोशिश में थे बल्लबाज जो से देखा कि फिल्डर वहां पर काफी तेज़ इनके पर आए और जिनकों फीड करके वापस किया तो अपने आपको रोक का बल्लबाजे में एक रन यहां पर और जोड़ता हुए इस एक रन के साथ अधर रहे हैं दस रन बनाकर 11 रूबाजे की साजिदारी हो चीए इन दो बल्ले बाजे की पीज आई सोनों ने हुआ है कि यहां पर होती है इस है तो अभी और आने है कि देखना के बच्छे पे दौर और कि अरपी रन बनाते हैं पंत लिए और प्रेपन पांच प्रिक्त कि निश्कांट पर अच्छी गेंद यहां पर रखिर एक बार तपाक आती भी थोड़ी ऊची उठीज निकलती है इस तरह से और यहां पर समाप्त होता हुआ तो आठ और का खेल समाप्त हो चुका है अल्टन के लिए प्रेपन बना है पांच प्रिक्त इनिश्कांट पर और यहां पर अब अब आधिंग का पावर प्ले यहां पर दिया गया है यहां पर यहां पर यहांदी कि अनिश्कांट प्रिक्त इनिश्कांट प्रेफिर समाप्त है यह स्कूर्ट नवे और की गिनमाजी शुरू होने जा रही है लुए यह स्कूर्ट के ऊपर से निकल थी यह जैश्य अधिए कि कि कहा है त्रेपनदन पाच बिकेट के नुख्तान पर कि अधिया नहाता है कि अधिया और को लेकर आये हैं उनका प्रेंगी पहला और कि सामने है बहले बाद को में अधिया आप तम कवर करते हैं खेला बढ़िया शौट तुर्लक के उपर से छे रन अच्छा शौट खेला है तो में ने बिल्गुल अफस्टम को कवर करते हैं पढ़िया शौट यहां पर खेला स्वेर लेक के उपर तुछ के रन कि अच्छा शौट अइस्ट्रा कवर के तरके उपर से चार रन अब थोड़ा से आक्रमक रवय अपनाते हुए बल्ले बाज सुम्या काला जो के जम चुके हैं मैदान में और दो गिंदो के उपर तस रन बना लिये हैं एक छक्का और एक खूग सुरसा चोगा भी अभी यहां पर आता हुए तो सुम्या पहुंचे हैं अपने निजी रन स क्या बीस के उपर और पहुंचे की हैं प्रेसर्ट रन पांच लिकेट में और और की इन बाजी कर रही हैं कि यह गेंद इस बार चौट खेलने से चूक है बहले बाज बीत होता है लेकिन सुरक्षी थे अपने बैटिंग प्रीच के अंदर अच्छा कुछे बड़ी हम है अच्छा कुछे देनी की कोशिश पल्टन के दरफ से चुरुआ थी कुछ लिकेट होने के बाद सुम्या काला ने काफी हद तक अपने खेल को सवा रहा है बढ़िया शौट लॉंगान के उपर से यूज सिक्सर बहत्रीन बल्ले बाज यहां अबर सुम्या काला के दरफ दरफ जबर के शौट यहां पर चला है अ करारा शौट चला है सुम्या बढ़िया वल्ले बाद आप अ और इसा लग रहा था कि कुछ साथ सत्तर रुनों के अंदर सिमन जाएगी पल्टन की बारी लेकिन तॉम्या जिस तरह से बल्ले बाजी कर रहे हैं लग रहा है कि अच्छा स्कोर यहां पर खड़ा हो रहा है पल्टन के लिए फिर एक बार आफ स्टम को कवर करते हैं खेला शौट के बीच में से छे रन के लिए लगातार दो चक्के आये हैं तुरन संक्या 75 के उपर पहुंच चुकी है सेवेंटी फाइफ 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 नवे और की समाप्तियों चुकी है पंधरा गिंदो का सामना करते में 32 रन बनाये हैं तो में ने दो चौके और तीन छक्के लगाते हैं बढ़िया बल्लेबाजी 33 रनों की साज्यदारी हो चुकी है इंदर दो बल्लेबाजे की छटे विकेट के लिए विशाल कर खेल रहे हैं एक रन मनाकर और तुम में खेल रहे हैं 32 रन अभी महेंगा साबित होता हुआ ये और तयम नहाटा का इस और में 22 रना हैं साही सोनों ने इसलिए और में किबल पांच रन दिये थे साही ने अच्छी गिन बाज़े की चुछी आगे निकलते हुए हलके से टैप किया और विकेट कीबर भी ठीक से गेन को कलेक्टन नहीं करता है थे फाइनल एक शतर से गेन को फीड करके वापस करते दूसरा रन यह है अब 77 रोनों के पर पहुंच चुकी है 77 फॉफाइब कर दूसरा निकलते हुए खेला एक्स्ट्राइब कवर के तरह में फिल्डर काफी तेजी से आए गेन के अपर और इस एक रन के साथ दूम्या को खेलने का मौका यहां पर दिया है विशाल में और रंतंशा को पहुंचा आया है 78 के कुल योग पर पांच पिके निक्साइब करें गेंटियाइट फॉफाइट इन गिल्डे और आनी है अंटी नौर की गिनबाजी कर दी है इस भार ठीक से गेंद को बल्ले पर नहीं लेपाए जिए बल्ले के ऊपर रिस्टे से लग्षी भी गई और थरदान से परसे जब्सक्राइब को फील्ड किया जाता एक रन हा और जोड़ दिया है पल्टन ने अपने खाते में तो रंतन के आप उन ऐसी के उपर पहुंची है सेवेंटी नाइन फॉफाइट अगे निकलते हैं हलके से कैप किया और खिलते ही निकल पड़े जो नहीं बल्ला तो एक रन ही हम पर और और असीरन फाइटी निकलते ही निकलते हैं कि लोंगों चेत्र में इस भार थोड़ी मीश्पिल्ड दूसरा रणी हां पर पुरा कर लिया है और इन दो रणों के साथ रंतन क्या बैसी के ओपर पहुंच चुकिए कि अध्याइटी टू फॉफाइं और त्रेयासी रनों का लक्ष यहां पर रखा गया है स्टार्स के लिए तो यह देखना काफी रोमाजिकारी होगा कि क्या स्टार्स इस लक्ष्ट को पुरा पश्टेंगा अध्याँ झाल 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 गट्टानी से यार्फ़े हैं पहला और गट्टानी के दरफ से खलके से भर दिया सामने बूलर खुदा करके इनको उठाते एक रंच से चौर बजलते वे दोनों बैट्ट्पन शिंदारे तथा इर्फान दोनों से ये हैं गट्टानी की गेंद ठीक आफस्टम के बाहर से निकली गेंद बल्ले के अंदर उसी किनाजे ठकरती भी निकली पीछे एक रंट के लिए दोड़े बैट्पन दूसरा रंपूरा करने की तैयारी में लेकिन नहीं कहा सामने वाले एंड से विल एक रंट्पन उस एक रंट्प स्कॉर पहुंचता हुआ दो पर दो गेंदे हो चुकी है बैट्पन दोनों अपके खाते खोल चुके हैं आप साइड में खेला कवर्क पर जाकर से फील्ड करने की कोशिश करते मिड विकेट पर गेंद फील्ड होती भी एक रंट्पन पहुंचती हैं तीन पर फ्री रंट्पन विदाउट लॉग प्राकर गेंद को फिलने की कोशिश की कलायों के साथ मूड दिया गेंद जा रही है फाइनले के तरफ चार रन के लिए अमपायर का इशारे का इंतजार चार रनों का इशारा आता हुआ अमपायर द्वारा पहला झौका आया बले से सिये इर्फान से पहला झौका पहले और रफ में लगता हुआ यह पहला झौका इस बार ऑफ सम के बाहर गैन चार रन के लिए कबर सीमा के बाहर सीधा कबर ड्राइव कर दिया था चार रन के लिए गैन कारपेट के साहरे जमीन को चूंटी वी निकली चार रणों के लिए ग्यारा है एलेवन फॉर नो लॉर पहले वर में दो चोके लगाएं तीन गेंदों पर आठ रण बनाकर खेल रहे हैं इर्फार दर्शन गटानी की अगली गैंद इस बार उसी प्रकार का खुमसूरस तो कि इस बार आउन ड्राइव किया चार रणों के लिए कोई मौका नहीं वहाँ पर डीपेट बकवर्ट स्कोर लगके खिलाडी डॉड कर आते फील्ड करने के लिए कोई मौका नहीं चार रणों के गैंद ने सी मारेखा को पार कर दिया पंद्रह पर स्कोर जा पहुंचा है टीम का बहुती महंगा ओहर निशीत रूप से पहला दर्शन गटानी की तरफ से दो चोकर के मदद से केवल चार रन चार गेंदों पर बारा रन बनाकर खेल रहे हैं सीए इरफार सीए स्टार के सीए काफी अच्छी विल्ले बाजी कर रहे हैं पहले मैश से लेकर आज अपना दूसरा मैश खेल रहे हैं वे पेल लेनिंग में 111 रन बनाये थे इस बार पीछा कर रहे हैं पचासी रनों का फिर से जगए बनाकर खुबसूर जंग से खेल दिया गेंद को फील्ड की आ जाता डीप एट मिड़ विकेट मिड़ान पर एक रन दर्शन गटानी ने पहला वार गेंद बाजी की सीए तो अपने इंड ठोले गेंद बाजी कर रहे हैं सामने बैट स्वन है सीए इरफान इस बाज बीट गया गेंद को आउस्टम के थोड़ी सी बाहर थी आउन साइड में खेलना चाहां से थे गेंद थोड़ी शरीर से दूर थी उनके निकली विकेट कीपर के पास बीट करते भी कट करना चाहते थे गेंद निकली विकेट के पीछे चार रन के लिए बहुत फाइन थर्ड में छेत्र में चार रनों के साथ स्कॉर पहुंचा बीश रन उपर बीश रन बहुत तेजी से बना लिये हैं सी एस्टार्स के बल्ले बादों ने गेंद नीची रही इस बार आउस्टम के बाहर और बाहर के दरफ निकली लेकिन बहुत नीची थी बैट्समन के छोड़ती भी निकली विकेट कीपर के पास बिना किसी रन के स्कोर अभी भी बीश रन बिना विकेट कोएं पहले विकेट की साजीदारी में अच्छे रन जुटा लिये हैं इस बार अधूर एमन से खेनने के गोशिश में शरीर बहुत दूर गैन उनके शरीर से काफी दूर विकेट कीपर के पास तीज़ विस के दायरे पर तीन खिलाडी आफ साइड में चौनता खिलाडी मिड़ आफ पर अब थोड़ा सा दूर जाते हुए फिर से तीज़ विस के दायरे पर चार खिलाडी और पांचवा खिलाडी ठीक मिड़ आफ पर कवर मिड़ आफ पॉइंट बैक टू दे बोलर आकर फील्ड किया जाता पीसे से मिड़ आफ से किवल एक रन दूसरे वर किसमापती स्कूर है कीश रन तिये अमूल किल रहे हैं तीन रन बनाकर तिये इर्फान किल रहे हैं सुत्रह रन बनाकर इर्फान काफि तीजी से बल्ले बाजिव की हैं 마음에 चार चोके लगाकर व्य बेटिंग कर रहे हैं है कि न में संकेत ललवानी गैन दस्क के लिये ठीक हमारे सामने की एंड से गैन बाजी करते वेे गैन काफी देर तक हबाँ में कोई मौका नहीं दोनों फील्डर के लिए फील्ड करने का गैन सी मारे खाके बाहर पहुंचते भी ठीक लॉंग लेक चेथ में झाल झाल टाइमिंग नहीं कर पाएं गेंद को बीट करती भी गेंद निकली विकेट कीपर के पास कोई मोका नहीं कोई शती नहीं लेकिन इजबार गेंद सीधी कैच के रूप में सीधा हाथ में खेल दिया लॉंग ऑन चेट्र में पहला विकेट दिये स्थार का पेविलेंड में वापस जाता वुआ इसी एपल्टन ने रन बनाए थे पुल्ट त्रियासी पे मोका नहीं कोई शती आसी रन बनाए थे जितने के लिए त्रियासी हैं एकुड़् केटर हो चुके हैं। कि यह कि अमोल खंदारे खेल रहे हैं तीन बना कर और उनका साथ देने के लिए कि यह उतर चुके हैं कि यह सचीन है शायद बे लेफ्ट एंडर बैस्मन के रूप में एक कदम पीचे अट करके इनको कट किया पॉइंट पर फील्ड किया गया बिना किसी रन के अच्छा पूजिशन किया था अपने आपको कमिट किया था और कट के लिए जो आदर हिस्टी की होती है उस आदर से सिज्टी में कट कर दिया था लेकिन इस बार बहुत ही उचा स्ट्रोक सीदे खेरनों के लिए पहला ही चक्का लगाया सीए सचिन सोनी ने सचिन सोनी धुवादार बैटिंग के लिए जाने जाते हैं सीए पिल में दूसरी ही गैन पर पहला चक्का लगाकर टीम को पहुंचाया पच्चीस पर इस बार खलके हाथों से खेल लिया लेकिन एक रन तेजिसे डौड लिया बत्तीस पर की टीम को पहुंचाया तीन और किसमाप्टी पर बत्तीस रन अभी भी जीतने के लिए बायालीज गेंदों में एक कावन रनों की जरूरत हैं आज का पहला दिन है जिसका अंतिम मैच चल रहा है लगबग ग्यारा बच कर से साथ मिनिट हो चुके हैं अंतिम मैच की सेकेंड इनिंग चल रही है जीतने के लिए 83 रन बनाने हैं 32 बना लिया है तीन ओवर में लेकिन उनकी बैटिंग की मनशा दिखाई दे रही है कि जल ने जल्दी हो सके इस रनों को बटोड लिया जा फील्ड को से जाया गया वापस आफ साइड में चार खिलाडी ऑन साइड में पांच खिलाडी चार और पांच की विव रचना के साथ में आफ आउन साइड का एक खिलाडी अब आफ साइड में भेजा गया है सामने का इलाका काफी खाली हं केवल सी मारे साथ रिखा पर एक ल 광 आउन है लbell को एक खिलाडी नहीं कवर्स पर एक खिलाडी तैना थे पॉइंट पर एक खिलाडी है तर्मेन शॉट पुजिशन पर एक खिलाडी तैना थे इस बार उसी परकार का स्ट्रोक सी देस्वी पर कवर पर जाकर फील्ड किया जाता एक रन लेफ्ट रैंड राइट का कॉंबिनेशन बीच मेदान में से तीस रन एक विकेट के नुक्सान पर से उतावर चल रहा है सी एस अपनी ठोले गेंड बाजी के लिए फील्ड अभी तैयार है गेंड आफस्टम के बाहर नीचे रहती भी निकली इस एंड से थोड़ इसी नीचे रहती है गेंड जब भी आफस्टम के बाहर गेंड को डाला जाता है तब सामने वाले एंड से थोड़ इसी गेंड उठती है उचाल थोड़ा सा अधिक है सामने वाले एंड से इस एंड से उचाल थोड़ा सा कम गेंड को ठीक सामने के लाउप साइड में मिड़ा उफस्तान पर फील्ड होती भी गेंड बिना किसी रन अच्छी गेंड से उते और की गेंड बाजी सी एस अपनी थोले द्वारा बहुती शान्त मुद्रा में क्रिकेट के ला जा रहा है डे आए नाइट का क्रिकेट सी ए पील में एक अनव खापन लाया जाता है इस बार डे नाइट का क्रिकेट है जैसे मैंने कहा था कि उसी प्रकार के थोड़ी सी गुड लेंड स्कॉट से ऑफस्तम के बाहर से गेंड निकली विकेट कीपर के पास बिना किसी रन पे अच्छी गेंड बाजी सी एस अपनी थोले की इस में थोड़ा सा अंकुष्ट लगाया रखता है बैट्समन के उपर तीन डॉट गेंड लगा तार्फ होने के बाद के विल अब तक एक रन सर्च किया है सचीन सोले ने इस बार में इस बार कट करना चाहा था लेकिन गेंड निकली पीछे बहुत अच्छी गेंड बाजी की अच्छा प्रयाज भी किया कैच करने का और इस ओफर में सफल था भी अरजित की अंकुष्ट लगाने में बैट्समन के उपर गेंड बाज में हलकी चार रन जरूर मिले इस ओफर में बहुत तेज तर्रार निकली थी गेंड पीछे उन चार नहीं से स्कूर से तीस पर गेंड बाज का अंदरों ने किनारा लिया विकेट कीपर के पास गई गेंड एक बाउंस के सहारे गेंड बाज का उस सहावर धन करते हुए है देखना है गेंड चार के लिए जाती है त्वा चक्के के लिए चक्के के लिए इशारा आता हुआ अंपायर जवारा उच्छे रूंस के साथ स्कूर ने चलांग लगा दी त्रे आलीस पर अभी चत्तीस गेंड़ों में चालीस रन आने शेश है विकेट मातर केबल एक कोया है एक चक्का और एक त्वक्वी की मदद से तेरा पर खेल रहे हैं सीए अमोल एक चक्का की मदद से खेल रहे हैं सीए सचीन सोनी आठ रूनों पर आठ गेंदों में तेरा रन सीए अमोल के चार गेंदों में आठ रन सीए सचीन सोनी के सीए अमोल ने तेरा रन बनाएं सीए रिफान ने कीस और सीए सचीन आठ रन बना कर खेल रहे हैं सीए अमोल के साथ चार ओहर प्रेया लीश रन दर्शन ने एक और गेंद बाजी की सीए सो अपनी फोलेने दो ओहर अगला ओहर गेंद बाजी के रूप में आफ साइड में गेंद को खेला ठीक सामने फिल्ड किया जाता कवर पर एक रन तेजी से दौड लिया उस एक रन के साहारे स्कूर पहुंचा है चवालीस पर चवालीस रन एक विकेट आफ साइड में फिर से पांच के लाड़ी इस बार हुक करना चाहते थे आउन साइड में गेंद बीट किया उनको गेंद तेजी से निकली उनको छोड़ती भी जगा बनाने की कोशीश की लेकिन गेंद की रफ़तार ने बीट किया विकेट कीपर के पांच गेंद वापस गेंद आज के पांचा श्टोक है लेकिन शी पांच वावर चल रहा है फिर से उसी प्रकार का फील्ड फिर से उसी प्रकार की रणिंग बिट्विन डिविकेट एक रण के साहरे पेंटालीस पर पर पूरजा पहुंच रहा है सीए स्टार्स का सीए फल्टन के अगेंस में त्रेयासी रणिंग को जीतने के लिए बनाने है इस बार कुप्स तूर रस्टोक किलने की गोशिश में सामने किलना चाहते थे आफ साइड में गें निकली आउन साइड में बोलर फॉलो त्रू में खुद आकर फील्ड करते च कि पांच और के समाप्ती पर पैंतालीस रन एक विकेट के नुपकान पर अभी भी तीस सिगेंदों में 38 रन बनाने हैं ड्रिंक्स मैदान में चल रहा है जबके आप सब जानते हैं आज सुबर इस पी एपी एल का चौदवे सीजन का आगाज हुआ मन्ने वरो के हाथों उसके परशाद आट मैचेस पूरे हो चुके हैं नवा मैच चल रहा है नवे मैच के अंदिम पांच और आ रहे हैं हुआ है कि तेजी प्रदान करने की कोशिश की है कि नौर अन्प्रतियों के उससे रन बन रहे हैं साथ दशमलों छे रन प्रतियों के उससे रन आने हैं कि पहली गैंद डालने की तैयारी में और गैंद बाजी के लिए रिखाल से शाहू गाइकवाड पर आते या और कोई आते हैं देखते हैं लेकिन कमेंटरी की जिम्मा समालने के लिए शाम देशमू कर रहे हैं कमेंटरी के लिए कि अधिवाद सर और इस तरह से 45 रण बना लिये हैं एक विकेट की मिफ्तान पर पांच पोर किसम आपकी पर इस्टार्स में और देरे जरे अपने लक्ष के तरब आगे बढ़ती ही इस बार खेला है स्क्राइब काफी तेजी से गिन के उपर आया और गिन को फील्ड करते हैं और एक रण यहां पर चुरा लिया है दोनों ही बाले बादे में तो रण संक्याब आगे बढ़ती ही 43 रण एक मातर भी कितनी उफ्तान है यह सचीं सोनी खेल रहे हैं नौ रण बनाकर अमोल खंदार सब्सक्राइब करें हैं पंदरह रहा है तो 21 की साज़ेदारी यहां पर कोई चुक्राइब कामेंट बाफ एंड से और सब्सक्राइब और बनाने स्क्राइब को जीतनी चुदिए हैं अच्छा शौट गेंड़ सीमा रहा को पार करते हैं निकल गए 4 रन और इसी के साथ 50 रन पूरे हो चुके हैं स्टीय स्टार्स के अच्छा स्टार्स पर एक लिकेत के नुफ्सान पर यह स्कूर से तीस नहीं और तो यह स्टार्स के जीतने के लिए वार अफ्स्टम के ऊपर की यह गेंड खेला है वीप कवर पॉइंट के तरह में पिल्डर वहां पर मौजूद है तो एक रहां तर और नहीं तर और दिले पंदरा रन बनाकर अमोल और चौदा रन बनाकर सचीन सोनी बल्ले बाजी करें और दूसरे विकेट के लिए 26 रनों की साज़ेदारी हो चुकी है इन दोनों ही बल्ले बाज़े बीक रमन बजाची यह गेंड इस बार अच्छी गेंड थी फुलर लेंद की गेंड बिल्कु सब्सक्राइब कर रही है जो लक्ष उनके लिए रखा गया है बायासी रनों का त्रेसी रनों का लग्ष है और इसे पूरा करते हैं अब तक बावन रन बना लिया है 31 रन भी और बनाने इस मैक को घीतने के लिए इस तार्स एक अच्छी गेंड यहां पर देखने को मिली र तुलत देखा सही ताइम यहां पर बनाया गेंड को बल्ले के बीचों बिश लिया तो वर्शे पर मिलेगा फिल्डर है महां पर केवल एकरन यहां पर मिलेगा तुमने काला ने आज काफी बढ़िया वाले बाजी की अपके पीन के लिए अब यह जो गेंड को फील्ड करके वापस किया है इस अच्छा लक्ष खन्मान जनक लक्ष हम पर रखा है यह स्टार के लिए प्रिफ्टी थ्री फर वन अफ्टा सिक्स चुविस गंदों में तीस रण चाहिए अंधरा रण बनाकर शकीन सोनी और शोला रण बनाकर अमुल फंदारे बाले राजी कर रहा है और अब गेंड बाजी करने के लिए जय को लाया गया है रमन मजाज ने पिछले और में आठ कि और फरोभी यहां पर हो चुका है और दूसरा रण यहां पर पूराकर ज़ा को नहीं नहीं है सचीन सोनी और अमोल ये दो बल्लेवाज काफी अनुभवी खिलाडी है और काफी अच्छी तालमेल है दोनों की बल्लेवाजों के बीच अच्छे रन बना रहे हैं अच्छा शौट इस बार मिड्ड विकेट के उपर से यूज सिक्सर एक सट रन एक विकेट के नुफ्टान पर वावीस रन ब्यारता ही है और गेंदे बच्छी हुई है बावीस जबारता स्ट यहां पर केला है सचीन सोनी की तो छक्क्य और एक चौक्य के साथ तेवीस रन बना चाब है बल्लेवाजी का रहे हैं तो बार अच्छा शौट फिर सब्सक्राइबार लाओन शेतर में फिल्डर मौजूद इसे ही देखा के फिल्डर काफी तीजी से गेंचे उपर आये हैं तो यहां पर दूसरा रन लेने से अपने आपको रोका दोनों ही बल्लेवाजी है अच्छा कॉल सही तानमेल के साथ बल्लेवाजी होती हुई अच् करकको बल्लेवाज इस कि अच्टी निए को रखी घार एक तेखा पॉई ठीक से गेंद को बल्ले पर नहीं लपाएं ता बल्ले बाज इस बादो नहीं को निकार नहीं लीकुल जम चुके हैं दोनों ही बल्ले बाज माज़ान। इस तोनीोगे तूबीस रन और अमॉल खंदारे फतरह रन बनाकर बल्ले बाजी कर रहा है। और पीस पर मुझी साजिदारी हो चीकी है यहां पर, इन रही बलगाजी की पीज तायद इसके जेल बिखाई नहीं देया नहीं, इसके कानल जेल बज़े गई है कि यहां पर रण लेनी की कोशिश में निकल पड़े थे बल्ले बाद कि पैंसर ट्रंड एक विकेट की रुपसान पर साथ और का किल कमाप हो चुका है तीन और भी और आने हैं यानिके अठरा गेंदे और जीतने के लिए अठरा रूनों की ज़रूरत कि चालीच रूनों की साज्यदारी हो चुकी है इन दो बल्ले बाद के बीश पटाइस गिन्दों में चालीच रूह जाएके इस और के अंदर बारह रना है है तो होता है कि अल्टन की दरफ से तो रमन बजाच को दी जाती है एक बार गेनबाजी कन्य लिए में अज्क को गीतने के लिए और पाउगर यहां पर ले लिया है जिए उने हैं तो जल से जल्द यहां पर हो जाए तो कि लिए यह अच्छा होगा और साइद इसी को नजर में रखते हैं इन्होंने बैटिंग का पार्ट ले लिया है और प्रेके नियम के मताबिक केवल केवल दो खिलाडी ठीज गर्ष सकते और बाकी सब्गेदियों कर दोभी खिलाड़ी कें अंदर रहना सकता है तो बालेबाद खूल कर पनाज़ कर सकता है खुल कर शौर्ट खेल सकता है और जिस तरह से ये बल्ले बाज जम ठीके है मैदान में तो खुल कर खेलने की कोशिश और यहां पर एक अच्छी गेद क्योंके बल्ले बाज शौर्ट खेलने से अमुल खंदारे और क्लीन बोर्डों कर वापस लोड़ रहता भी जेंके पर तो जो जोड़ी जम चुकी थी मैदान में 40 अनों की साज़ेदारी की थी उसे तोड़ने में कामियाभी मिली है काहू गाएक वर्ड को और इस तरह से ये दूसरा विकेट खोया है पहिसद के रंतंचा के ओपर सी एस्टास के प्यूश महता है का अज पहले मैच में काफिय अच्छी बल्य बाज की प्यूश है कि तार के दरस्टे से जिलते रहे हैं जो एक बार आ है इस जाए तो इस टैब किया कोई रही कोई नुवस्तान नहीं काइस सब्सक्राइब दो विकेट के नुख्सान पर अठोए ओर की ग ही हैं तो और भी और आने हैं इस इन कोनी एक ठोर से घटव है हैं सब्पी सरुन बनाते हैं हम उल्खंदार लौट चुके हैं ता विलियन में और प्यूश मेहता नए बल्बाज काम ना करने की कुछ थोड़ी सी परेशानी हैं पर अपने बॉलिंग रॉन अप को लेकर जिनबाज महसूस करते हैं इसी कारण अपने आपको रोकते हैं फिर एक बार जिनबाजी करने की कि लिए लेक गेंड लेक स्थम के बाहर आपी तेज गेंड करते हैं शाहू लेकिन इस बार ये गेंड लेक स्थम के बाहर निकलती है तो इसा वाइड गोशिक क्या है अम पहले एक रन और जोड़ता हुआ तार्स के साथे में तेस्थार्स इस इस फॉर्टू हो की एगेंड कवर के तरह में खेलते हुए निकल पड़े हैं प्यूज और इस एक रन के साथ अपना खाता यहां पर खुला है प्यूज मेंड़ा जिस्टी सेवन फॉर्टू विकेट की नुफसाद पर तो लारन अभी और पही है इस मैच के जीतने के पंद्रह इंडीं की सजावत यहां पर हो रही है पल्टन के तरह के अच्छा शॉर्ट नो मैंस लाइन जे जा रही है लॉंग लेक्षे तरह से अब मिस्टी प्रूप से सीमा रेखा को पार करते वीडिकल गया और यह चार है तो लोर रॉन्स रिक्वार्ड टू इन दमाइक बारा रॉन दिया और के इस मैच के जीतने के लिए यह स्टार्थ पहुंच चिकी है एकास्तर रॉनों के उपर दो विकेटिक स्टार्थ ताहु का एक वार्ड की अगली गेंश इक बार आफ तम के काफी बाहर निकलती ऀए और अपने जगह से ही क्षेलनी की कोशिच की सचीन सौनी घिने Chinis अबकी अपील यहां परber औरट बिहाईं को लेकर अपील के अंदर कोई विश्वास नहीए आखना जेवल आवाजेंथ ही अपील चौन ऑपर काउ우 को घर दो इस तरह सिए ओर यहां पर समापत हो चुका है यह ओर नमबर था आठ आठ हुआ ओर जब समापत हो चुका है तो सिय स्थार्स में बनाये हैं पाइदान में अच्छी वह लिवाजी कर रहे हैं तो चौक्य और दो च्छक्य लगाते हैं वह तीस रन बना कर भल्लिवाजी कर रहे हैं तर्षिन गट्टानी को लाया जा रहा है जिन बाजी करने के लिए वारा गिंदे बारा रन कि उल्कुल कि थंदी हवा चल रही है एदान में मौसम काफी थंदा है दोपर के वक्त तूरज काफी जर्मी दिखरता है और रात में थंद इस तरह का कुछ माहूल इस शहर में है और अंगबाद शहर महाराश्तर का एक अईतिहासिक शहर जहां पर यह प्रतियों गिता का आयोजन किया गया है और इस प्रतियों गिता में खेलते हैं और इस प्रतियों यहां पर दर्शन के तरफ से दर्टन गठ्टानी एक गेंद मातर डॉट यहां पर की है तो दस गिंदों में ग्यारा और यह अच्छा शॉर्ट सीधा कॉमेंट्री बॉस के नीचे और यह परिया विल्डिंग तो दो रन यहां पर और आये हैं और इन दो रनों के साथ रन संक्याप चहुत तर के उपर पहुंच चिकी हैं और नव रन चाहिए स्मैक के जीटने के लिए तो नी पहुंच चिके हैं 32 रनों के साथ बढ़िया मुकाबला रोमांच का रिमाइक दोनों ही तीमें पूरी कोशिश कर रही हैं अच्छी गेंद बिल्कुल यह और कर लेंद की यह गेंद आफ्टम के ऊपर से निकलते हुई और पूरी तरह से क्योंके बल्ले बाद बीट होते हुए सचीन सोनी अच्छी गेंद दर्शन के दरब के बिल्कुल दोनों ही तीम के खिलाडी पूरी कोशिश कर रहे हैं इस मैच को जीतने के लिए सही लाइनलें के साथ गेंद बाद बले ही इस मैच के उपर मजबूत पकड़ जरूर बना ली है कि यह स्टार्स ने लेकिन फल्टन के गेंद बाद भी काफी हद तक अच्छी कोशिश करतावे नजर आए है इस पूरे ही मैच के अंदर जब बच्वी है साथ और रण चाहिए आठ जवेंटी फाइफ टू नवे और की गेंद बादी कर रही हैं इंकीन गेंद रहेगी और की आठ नभी और बनाने हैं ताथ गेंद बाद आए कोशिश में था कि ल्टास गेंद आगे निकल कर खेलने की कोशिश में थे बल्ले बाद गेंद उनके बल्ले के बजाए पैड से जाकर प्राती हुई एक रण और जोड़ता हुआ स्टार्स के खाते में और यह स्टार्स अब पहुंस्तिके हैं आगेद भी आपके गवार्स नावर्स नहीं किया लेकिन केवल चार रण प्रती ओर के उस्तार रण ने खाते खेट रण जोड़ता हैं कि अच्छा मुकाबला इन दोनों के बीश बिल्कुल मजबूत तीम में ये दोनों ही और मजबूत तीम के स्वरूप में उभर कर आ रही है इस पुर्ची गिता में भले ही आज फल्टन ने जादा रन नहीं बनाए लेकिन गेंबाजी काफी अच्छी उन्हों ने की है और आज अमुल कंदारे ने फिर एक बार ये साबीत कर दिया है कि वो एक अच्छे किलाडी है और डॉंडर किलाडी है और अच्छी बल्लेवाजी और अच्छी गिनवाजी भी करते हैं और आज काफी अच्छी बल्लेवाजी उन्हों ने की और उसी तरसे सीए सचीन सोनी ने आके बढ़ता हुआ और एक अच्छी गेंद यहां पर आती हुई और बिल्कुल नेक टू नेक यह मैच यहां पर होता हुआ एक गेंद यहां पर डॉट इसकी है कि वसल अग्रवाल में और अब गेंदे बचिवी हैं पाच और रन चाहिए साथ रोमांच कारी मुकाबला बीगल रोमांच से भरा हुआ और एक अच्छा शॉर्ट विडविकेट के उपर से यूज सिक्सर प्यूश महता है काफी लंबे शॉर्ट्स केलने में माहिर है और आखिरकार एक खुब शु रन दो विकेट के रुक्तान पर और विल्गुल स्कोर लेवल हो चुका है अब कि वल एक रन जो जीत के लिए आवश्यक होता है बस उसी का इंतजार यहां पर होता हुआ और अब एक रन चाहिए तो सभी खिलाडियों को इस गारे के अंदर बुला लिया थाया है इस तरह से कुछ आकरमक फिल्डिंग की सजावत यहां पर की जारी है लेकिन इस तरह से बल्लेबाजी करते हैं प्योश महता इनके लिए यह इस तरह की आकरमक फिल्डिंग की कोई आशकता नहीं है वो काफी लंबे शौर्ट केलते हैं और उसी तरह से लंबा शौर्ट उन्हें ने खेला लेकिन एक बढ़िया कैच किया रमन बजाज ने बिल्कुल कॉमेंट बॉक्स के सामने आते हुए गेंद काफी उची हवा में गई थी काफी वक्त था यहां पर रमन कामें भी उन्हें ने काफी बढ़िया गेंद बाजी के साथ अच्छी फिल्डिंग भी की है तो आज भी एक अच्छा कैच उन्हें ने किया और प्यूश में है ताको आउट कर देट पैविलियन के अंदर वाफिक भीजने में काफी हद तक उनका अच्छा योगना नहा है तो कफी अच्छा क्रीकेट यहां पर होता हुआ तीसरा क्रीकेट यहां पर ख्वया है जीत के लिए रंटी जो उसकता है इसका इंतजार यहां पर होता हुआ तीन गिंदे एक रंट नए बहले बाज आए हैं तंतु सो नो ने कि अंदर अदर का वादी वह गेंण हलके से करते वह और यहां पर और इस तरह से इस मैच को जीत लिया है सांध के साथ ऑड़ अर कि एक रोमाजर करी मैच यहां पर समाव को मैच नए पार सकावा और कि अईब आगउना कि अई और कि अगज हाह सबस्क्रण और फिस्ट सल्ट व्रब